Hello guys, welcome back. मेरा नाम है निर्मल और आप देख रहे हैं money minded India. Now let's begin with the unit two, something called as research aptitude. क्या होता है Research, क्या होती हैं चीज़ें, तो ये Research Aptitude का सिलेबस है जो UGC NET की वेबसाइट पे अवेलेबल है। नाउ ये वो टॉपिक्स हैं जो हम कवर करने वाले हैं कि Research का मतलब क्या होता है, उसके टाइप्स क्या होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, पोस्ट पॉजिटिविज्म एंड पॉजिटिविज्म क्या चीज़ें हैं, then Research के मेथड्स क्या क्या हैं, स्टेप्स क्या क्या इन्वॉल्व है, थीसिस कैसे लिखते हैं, then application of ICT and last में Research एथिक्स के बारे में। So let's begin with one by one. सबसे पहले हम बात करते हैं मीनिंग ऑफ Research कि Research होता क्या है, Research का मतलब क्या है। तो Research को अगर हम ब्रेक डाउन करने की कोशिश करें, हिंदी में बोलते हैं संधि विच्छेद। तो अगर आप Research वर्ड का संधि विच्छेद करने की कोशिश करें तो इसमें दो वर्ड्स निकल करके आते हैं, एक है री और दूसरा है सर्च। तो री का मतलब होता है दोबारा से किसी चीज़ को करना, re signifies again and search signifies to discover. किसी चीज़ को आप ढूंढते हो, किसी चीज़ को आप जानते हो, that is called as search. तो किसी चीज़ को आप बार बार जानने की कोशिश कर रहे हो, किसी ने ऑलरेडी जाना हुआ है उसको दोबारा जानने की कोशिश कर रहे हो, that is something called as research. So हम किसी चीज़ को बार बार डिस्कवर करने की कोशिश कर रहे हैं अलग अलग तरीके से, नए नॉर्म से, या किसी चीज़ को नए तरीके से, या कुछ में भी something discovering again and again, आपको डिस्कवरी बहुत अच्छा लगता है तो आप नई नई डिस्कवरीज कर रहे हो बार बार, that is called as research. So basic सा आइडिया है कि किसी चीज़ को बार बार डिस्कवर करना या नई चीज़ों को बार बार डिस्कवर करना, any kind of discovery that is happening again and again, that is something called as research. ठीक है। So as indicated by this particular guy called as Creswell, research is a procedure of steps used to gather and analyze information to increase our understanding of a particular topic or issue. मतलब Research एक प्रोसीजर है, अब प्रोसीजर है तो डेफिनेटली उसमें स्टेप्स आएंगे, तो बहुत सारे स्टेप्स का एक प्रोसीजर है जिसको यूज़ किया जाता है to gather and analyse information, मतलब इंफॉर्मेशन को जमा करना और उसको एनालाइज करना। क्यों? ताकि हमारा जो अंडरस्टैंडिंग है किसी टॉपिक का या किसी प्रॉब्लम का, किसी इशू का, वो हमारा अंडरस्टैंडिंग बढ़ सके। That is what we mean by research, right. Now research जो ये वर्ड है, एक्रोनिम अगर इसको लिया जाए तो एक्चुअली आप ब्रेक डाउन करने की कोशिश करो तो Research में आर का मतलब हम बोलते हैं रैशनल वे ऑफ थिंकिंग, मतलब हर चीज़ को रैशनली, रैशनल मतलब एक नॉर्मल माइंडसेट की तरह। जैसे फॉर एग्जांपल कोई चीज़ सस्ती या महंगी है तो ऑब्वियस सा आइडिया है कि नहीं, अगर आ, सस्ती है तो सस्ती की तरफ जाना है, महंगी है तो महंगी की तरफ जाना है। बट क्यों? एक रैशनल माइंडसेट होता है। तो वो रैशनल माइंडसेट, अब अगर जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास पैसे कम है तो बाय डिफॉल्ट सस्ती चीज़ की तरफ जाऊंगा, अगर मेरे पास पैसे ज़्यादा हैं तो महंगी चीज़ की तरफ जाऊंगा। दस दस this something एक नॉर्मल सिनेरियो है कि अब अगर मेरे पास पैसे हैं नहीं फिर भी मैं महंगी चीज़ की तरफ जा रहा हूँ, आप बोलोगे नहीं उधारी लेके ले लेंगे, तो वो रैशनल नहीं है, वो आप कहीं ना कहीं इररैशनल बिहेवियर कर रहे हो। तो एक रैशनल मतलब होता है एक नॉर्मल इंसान, एक आम इंसान, एक आम लाइक एक नॉर्मल इंसान नॉर्मल सिनेरियो में क्या बिहेव करेगा, कैसे बिहेव करेगा, that is called as rational mindset. तो एक रैशनल वे ऑफ थिंकिंग लेकर के चलना है, कुछ भी एबनॉर्मल, कुछ भी इररैशनल नहीं होना चाहिए। तो Research में हमेशा रैशनल या नॉर्मल माइंडसेट अप्लाई होता है।
E stand for expert and exhaustive treatment. हर चीज़ को आप एक्सपर्ट ट्रीटमेंट दोगे। जो भी Research आप कर रहे हो उसमें ऐसा नहीं है कि भाई अगर मुझे ही चीज़ नहीं पता है, पहले मुझे उस चीज़ को पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, जानना पड़ेगा। Until and unless I do that मैं Research नहीं कर सकता। तो मुझे पहले उस चीज़ में एक्सपर्ट बनना पड़ेगा और उस चीज़ को डेडिकेटेड टाइम देना पड़ेगा। That is called as exhaustive. Exhaustive मतलब आपको उसको फुल डेडिकेशन के साथ, उस पर फुल इंपॉर्टेंस के साथ करना है। जैसे फॉर एग्जांपल ये पर्टिकुलर वीडियो मैं बना रहा हूँ तो इसके लिए मैं सिर्फ ये वीडियो ही बना रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा हूँ at this particular point of time. That makes is exhaustive. अब अगर जब तक मुझे चीज़ें नहीं पता है तो मैं आप तक कैसे बताऊंगा? तो मुझे आपको कुछ बताने के लिए मुझे उस चीज़ का एक्सपर्ट होना चाहिए। तो वैसे ही Research में भी होता है, किसी चीज़ को जानने के लिए आपको उस फील्ड के बारे में सारी चीज़ें पता होना चाहिए। That is called as expert and exhaustive treatment. Then S stands for search and solution, कि आप हर चीज़ को ढूंढ रहे हो, जान रहे हो, बार बार डिस्कवर कर रहे हो, सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हो, जो भी प्रॉब्लम, जो भी चीज़ें आ रही हैं, हर चीज़ को आपको सॉल्व करना है। That is called as search and solution mindset. E दोबारा से रिपीट हो रहा है, दोबारा से हम बात कर रहे हैं एग्जैक्टनेस की, कि यहाँ पे वेगनेस नहीं चलेगी, यहाँ पे हवा में बातें नहीं चलेगी, यहाँ पे बंडलबाजी नहीं चलेगी, यहाँ पे हम एग्जैक्ट चीज़ों की बात कर रहे हैं कि एग्जैक्टली क्या है। अगर आप बोल रहे हो कि हाँ ये पर्टिकुलर चीज़ ऐसे होती है तो कैसे होती है आप बताओ। अगर आप किसी चीज़ को सही बोल रहे हो तो क्यों सही बोल रहे हो आप बताओ। नंबर्स लेकर के आओ, डेटा लेकर के आओ। तो बिना डेटा, बिना नंबर्स, बिना फैक्ट्स के चीज़ें नहीं होती हैं, राइट। तो एग्जैक्टनेस होनी चाहिए, यहाँ पे आप कुछ भी नहीं बोल सकते हो। टू प्लस टू फोर है तो टू प्लस टू फोर ही होगा। That is the exact thing that we are talking about. A A का मतलब है एनालिसिस। आपने जो डेटा कलेक्ट किया आप एनालाइज करो, बिना एनालिसिस किए आप बोल नहीं सकते। जब तक जैसे फॉर एग्जांपल मैंने किसी चीज़ से कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट किया, उस इन्फॉर्मेशन पे जब तक मैं कुछ अपना एनालिसिस मतलब अपना प्रोसेसिंग, अपना कुछ उसमें चीज़ें ऐड नहीं करता हूँ अनटिल एनालिसिस, तो वो तो सिर्फ इन्फॉर्मेशन है जो कलेक्ट किया है मैंने सिर्फ। तो until unless I do some procedure to it, I do some analysis to it, मैं उसे जो है आगे नहीं बोल सकता कि ये मेरा Research है। वो सिर्फ Research नहीं होगा, वो सिर्फ डेटा कलेक्शन हो जाएगा। तो वहाँ पे एनालिसिस इंपॉर्टेंट है। अगेन आर रिपीट हो रहा है, आर को हमने बोला रिलेशनशिप ऑफ फैक्ट्स। तो जो फैक्ट्स, जो डेटा जो आपके पास है, उनके बीच में कुछ ना कुछ तो रिलेशनशिप एस्टैब्लिश करना होता है। तो उनके बीच में कुछ ना कुछ रिलेशनशिप एस्टैब्लिश होनी चाहिए, या आप कर रहे हो या आप एक उसमें कोई नया एंगल ऐड कर रहे हो, तो कुछ ना कुछ तो रिलेशनशिप, कुछ ना कुछ उनका आपस में कनेक्ट कनेक्शन होना चाहिए। अनटिल एंड अनलेस फैक्ट्स एक दूसरे से कनेक्ट नहीं हो रहे हैं तो मतलब नहीं है, right. C for critical observation, careful planning and constructive attitude. मतलब क्रिटिकल ऑब्जर्वेशन, आप चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहे हो तो आप क्रिटिकल हो, बहुत ध्यानपूर्वक, बहुत सोच समझ के हर चीज़ को आप पैनी नज़र से, तीखी नज़र से देख रहे हो, आप कुछ भी छोड़ रहे नहीं हो कहीं पर भी। That is called as critical observation. Careful planning, आपने Research का प्लान बनाया, Research डिज़ाइन बनाया, सब कुछ किया, बट उसमें आपने थोड़ा सा आपने कैजुअल एटीट्यूड रख दिया, आपने थोड़ा सा केयरलेसनेस दिखा दिया, आपने थोड़ा सा केयर फ्री माइंडसेट रख दिया, तो वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो आपका प्लानिंग केयरफुली होना चाहिए, हर चीज़ को बराबर ड्यू इंपॉर्टेंस, हर चीज़ को बराबर कंसिडरेशन आपने देना है। देन कंस्ट्रक्टिव एटीट्यूड, आपका एटीट्यूड कंस्ट्रक्टिव होना चाहिए। कंस्ट्रक्टिव का मतलब होता है आप हर चीज़ के लिए कहीं ना कहीं रेडी हो, आप हर चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हो, हर चीज़ की तरफ आप बराबर डेडिकेशन की तरह, और हर चीज़ के लिए आप एक्चुअली उतना टाइम और उतना इंपॉर्टेंस जितनी चीज़ चीज़ की ज़रूरत है उस एटीट्यूड से आप काम कर रहे हो कि अगर हाँ किसी ने कहीं पर आपको किसी चीज़ के लिए बोला तो आप सुनने के लिए रेडी हो कि अगर आपने कोई रिसर्च प्लान बनाया है, आप कहीं आपने किसी किसी ने आपको उसमें कोई क्रिटिसिज्म निकाला, लेकिन एक बहुत पॉपुलर वर्ड है जिसको हम बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म। तो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म कहाँ से आता है? वो कंस्ट्रक्टिव एटीट्यूड से आता है। तो आप उस क्रिटिसिज्म को एक्सेप्ट कब करोगे? जब आपका कंस्ट्रक्टिव एटीट्यूड होगा। तो आप चीज़ें कंस्ट्रक्ट करने के लिए रेडी हो कि आप कहीं ना कहीं लिमिटेशंस नहीं डाल रहे हो कि अगर मैं कुछ कंस्ट्रक्ट करने के लिए रेडी हूँ तो मेरा वो एटीट्यूड उस तरीके से पहले होना चाहिए। And H stands for honesty and hard working. तो जब तक मैं ऑनेस्ट नहीं हूँ, आप खुद से ऑनेस्ट नहीं हो, आप आपको लग रहा है कि भाई कहीं से उठा के डेटा इधर उधर से चुरा के किसी का रिपोर्ट उठा के कॉपी पेस्ट करके डाल दे रहे हो तो मज़ा नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल ये पर्टिकुलर पीपीटी ये मैंने नहीं बनाया, मुझे इंटरनेट में मिली और मुझे अच्छी लगी, डिटेल में सारी चीज़ें कवर्ड है, तो हम लाइक क्यों फालतू में मेहनत वेस्ट करना। अभी आई कैन डू समथिंग, मैं फॉर्मेटिंग कलर चेंज कर दूंगा, बट एट दी एंड जो इन्फॉर्मेशन है तो वो तो वही रहने वाली है। तो अगर आप ऐसा किसी चीज़ को हो तो आपको कहीं ना कहीं एक्सेप्ट करना पड़ेगा, आपको ऑनेस्ट होना पड़ेगा। मैं अपनी मेहनत, अगर मेरे पास जब पीपीटी ऑलरेडी रेडी है तो मैं अपनी मेहनत उसको अच्छे से प्रेजेंट करने में, उसको अच्छा सा वीडियो बनाने में कर सकता हूँ, उसकी ऑडियो वीडियो क्वालिटी में कर सकता हूँ, रादर दैन कि जहाँ पे ऑलरेडी है इनफ वर्क किया हुआ है तो repetition of task, repetition of work करके कोई मतलब नहीं है। तो आप अगर कोई रिसर्च कर रहे हो, आपके फील्ड में ऑलरेडी रिसर्च हो रखी है, तो आप सिर्फ नेम से की रिसर्च करके कोई मतलब नहीं है। तो आप जहाँ ऑनेस्ट रहो, जहाँ पे हार्ड वर्क की ज़रूरत है वहाँ पे हार्ड वर्क करना है, और बिना हार्ड वर्क और बिना ऑनेस्टी के रिसर्च जो है वो कहीं ना कहीं गलत हो जाती है, राइट। सो वो उसका कोई मतलब नहीं है, वो सिर्फ नाम की रिसर्च है। लाइक अब, अब, अब मैं आपको अगर ऑनेस्ट बताऊं तो आज के डेट में बहुत सारे लोग पेपर पब्लिश करते हैं, रिसर्च पब्लिकेशन, ये वो पेटेंट पब्लिकेशन, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बट वो 90% of all that you see on the internet, आपके नज़रों के सामने जो चीज़ें आई जाती हैं वो आपके सामने लाई गई हैं, वो अपने आप नहीं आई हैं। क्यों आई है? क्योंकि कोई तो उसके लिए पैसे पे कर रहा है। तो ये अगेन पब्लिकेशन फीस, एपीसी, बहुत सारे दुनिया भर की चीज़ें होती हैं, तो ऑनेस्टी एंड हार्ड वर्किंग ये वाला कॉन्सेप्ट निकल जा रहा है। तो ये रिसर्च का फंडामेंटल आइडिया है कि आप रैशनल माइंडसेट से काम करो, आप एक्सपर्ट ट्रीटमेंट दोगे, आप एग्जॉस्टिव ट्रीटमेंट दोगे कि आप भाई जिस चीज़ में हो उसको डेडिकेटेड दो। ऐसा नहीं कि मैं चार काम साइमल्टेनियसली कर रहा हूँ, ठीक है इसको भी देख रहा हूँ, ये ऐसा नहीं है कि भाई मैं काम करते करते मैंने एक बच्चे को खिला लिया या खाना खा रहा हूँ कुछ, दिस इज समथिंग डिफरेंट कि आप मूवी देखते देखते खाना खा रहे हो, that is not what you are suppose to do. You are give you are suppose to give exhaustive treatment कि जब भाई जब करना है तो करना है डेडिकेटेडली, वरना मत करो आप। That is not how research is suppose to be done and you have to be expert. आप बिना एक्सपर्टीज के नहीं कर सकते हो। सोल्यूशन एंड सर्च रखना ही है, चीज़ें एग्जैक्ट होनी चाहिए, हवाई बातें, वेगनेस नहीं चलेगी। एनालिसिस आप डेफिनेटली करना ही पड़ेगा, बिना एनालिसिस के सिर्फ डेटा कलेक्शन होगा। अगर डेटा आपने कलेक्ट किया, जो फैक्ट्स और इन्फॉर्मेशन आपने कलेक्ट किया, उनके बीच में कोई रिलेशनशिप ही आप एस्टैब्लिश नहीं कर पा रहे हो, तो कैसी रिसर्च आप कर रहे हो, राइट। आपकी ऑब्जर्वेशन क्रिटिकल होनी चाहिए, प्लानिंग आप केयरफुली करो, एटीट्यूड आपका कंस्ट्रक्टिव रखो, and honesty and hard work तो करना ही पड़ेगा एट द एंड, क्योंकि अगर आप ऑनेस्ट नहीं हो तो एट द एंड आपका रिसर्च है जो आप कंट्रीब्यूट कर रहे हो, आपका पब्लिकेशन है जो दुनिया के सामने आपके नाम से जाने वाला है, And at the end आज नहीं तो कल अगर आपने चोरी किया डेटा कहीं से उठाया है तो कहीं ना कहीं लोगों को पता चलने वाला है। तो वो जब आप पता चलेगा लोगों को तो उसके बाद आपको वैसे भी गालियाँ पड़ने वाली हैं। तो उससे अच्छा आप शुरू से एक्सेप्ट कर रहे हो ना उस चीज़ को। आप हार्डवर्क करोगे automatically, honesty and hard work go hand in hand. Until and unless you are honest you are not going to do hard work. Maybe hard work कई लोग करते हैं बट वो हार्डवर्क भी ऑनेस्टी से करना पड़ता है, या कुछ लोग चोरी करते हैं तो चोरी भी आप ऑनेस्टी से कर रहे हो क्या? तो वहाँ पे ऑनेस्टी एंड हार्डवर्क दोनों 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 चीज़ें साइड बाय साइड चलती हैं, राइट। आप बोलोगे सर Research में इतना बता दिया, this is what, this is how it is required, this is how it start, this is how it goes, okay. तो इन चीज़ों को हमें ध्यान रखना होता है when we talk about research. ये सिर्फ ज़रूरी नहीं है कि ugc net अभी एट द एंड आपने, मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपने नेट क्वालिफाई कर लिया, आपने jrf क्वालिफाई कर लिया, jrf क्वालिफाई कर लिया तो डायरेक्टली आप Research ही करने वाले हो। तो ये चीज़ें आपके लाइफ में बार बार आने वाली हैं और Research Aptitude आप दोबारा पढ़ने वाले हो। नेट क्वालिफाई कर लिया तो अगेन कहीं पे आप प्रोफेसर या कुछ ना कुछ तो जॉब करने वाले हो, and at the end again as a faculty, as a professor आपका Research आने वाला है दोबारा से आपके सामने। तो वो करते हुए ये this is a practical scenario, this is what you need to understand, this is what you need to do, right. Now Research objective सबसे इंपॉर्टेंट है कि भाई हम Research कर क्यों रहे हैं, Research होती क्या है, Research करने के पीछे का मकसद क्या है, तो वो पहले आपको समझना पड़ेगा। जब तक आपको पता ही नहीं है कि क्या है, ऑब्जेक्टिव क्यों है, तो काम नहीं बनेगा। तो Research क्यों की जाती है, शायद कुछ to investigate some existing solution और प्रॉब्लम, किसी प्रॉब्लम या सोल्यूशन को, सिचुएशन को, नहीं not solution, किसी सोल्यूशन है तो प्रॉब्लम होगी नहीं भाई, सॉल्व हो चुकी है, हम उसको सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं Research से। तो एक कोई सिचुएशन है या किसी प्रॉब्लम है जिसको हम इन्वेस्टिगेट करने के लिए Research करते हैं, राइट, इन्वेस्टिगेटिव Research हो जाती है। टू बिल्ड और मेक अनदर मेथड और फ्रेमवर्क, कोई एग्जिस्टिंग मेथड है बट वो मेथड अच्छा नहीं लग रहा है, आप कोई नया मेथड या नया कोई फ्रेमवर्क डिस्कवर कर रहे हो या बना रहे हो, तो उसके लिए भी अगेन Research करना पड़ेगा आपको। नया नॉलेज आपको जनरेट करना है तो ऑफकोर्स Research आएगी। To explore and and analyse more general issues को, मे बी सिचुएशन नहीं है बट कुछ जनरल इश्यूज है सोसाइटी में जिनको आप एक्सप्लोर यानी समझने की कोशिश कर रहे हो, एनालाइज करने की कोशिश कर रहे हो, तो again there comes a Research. To offer a solution to a problem, of course solution problem को समझने के लिए आप इन्वेस्टिगेशन करते हो, बट उसको सॉल्व करने के लिए भी Research करनी पड़ेगी कि भाई इस प्रॉब्लम के सोल्यूशन की आपने प्रॉब्लम तो इन्वेस्टिगेट कर ली बट सॉल्व कैसे करोगे, तो सोल्यूशन के लिए भी हम Research ही करते हैं। To review and synthesize the existing knowledge, अब आप या तो आप नया नॉलेज जनरेट कर रहे हो या एग्जिस्टिंग नॉलेज को आप रिव्यू कर रहे हो या सिंथेसाइज कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं चीज़ें घुमा फिरा के नॉलेज, इश्यूज, प्रॉब्लम या एडिशन, लाइक कुछ ना कुछ आप बेसिक सा आइडिया है कि कुछ ना कुछ नया एडिशन होना चाहिए, या तो प्रॉब्लम को सॉल्व हो रही है या प्रॉब्लम को समझ रहे हैं, या आप नया मेथड डिस्कवर कर रहे हो या नया नॉलेज डिस्कवर कर रहे हो, या एग्जिस्टिंग इशू है या कोई प्रॉब्लम है उसको आप एक्सप्लोर कर रहे हो, या तो उसको इन्वेस्टिगेट कर रहे हो या उसको एक्सप्लोर कर रहे हो या तो उसको सॉल्व कर रहे हो या तो उसको रिव्यू कर रहे हो, या नॉलेज है या तो नया डिस्कवर कर रहे हो या उसको रिव्यू कर रहे हो या कुछ नया मेथड डेवलप कर रहे हो, तो again that is how something knowledge only, right. These are Research Objectives. Now moving on to the next thing that is called as research characteristics. Now अब just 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 in case in case आपको कुछ डाउट है, कुछ सवाल है आपके, तो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हो। कोशिश करूँगा मैं कमेंट सेक्शन में ही आंसर आपको मिल जाए, बट इन केस अगर आपका डाउट बड़ा है, कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करना मुश्किल है, तो I will make a dedicated video on that. तो you can ask your questions. में भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप आज पूछ रहे हो तो शायद दो दिन चार दिन हफ्ते भर बाद आपको वीडियो मिले, बट वीडियो मिल जाएगी। That is something I can guarantee. तो Research Characteristics क्या है, तो यहाँ पे बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स आपके सामने नजर आएंगे। तो हम यहाँ पे बात करते हैं ऑब्जेक्टिविटी की, रिलायबिलिटी की, वैलिडिटी की, एक्यूरेसी की, क्रेडिबिलिटी की, जनरलेबिलिटी की। देन हम यहाँ पे बात करते हैं रेप्लिकेबल की, साइक्लिकल की, कुछ फैक्टर्स कंट्रोल्ड हैं, कुछ अनकंट्रोल्ड हैं, साइक्लिकल होने चाहिए, एम्पिरिकल होने चाहिए, सिस्टमैटिक होनी चाहिए। तो ये कुछ Research के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अब इन कैरेक्टरिस्टिक्स को हम एक एक करके जानने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। Let's go it one by one. तो सबसे पहले ऑब्जेक्टिविटी। आपके Research में ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए भाई, करना क्या है क्लियर नहीं है जब तक तो मज़ा नहीं आएगा। तो it means research with no inclination. अब कोई इंक्लाइनेशन नहीं है तो कहीं ना कहीं दिक्कत आने वाली है, राइट। तो वो अब बायसनेस जो आने वाली है, जो दिक्कतें आने वाली है, उनको अवॉइड करने के लिए आपको कहीं ना कहीं एक चीज़ें थोड़ा सा क्लियर होना पड़ेगी कि आप कर क्यों रहे हो, कर क्या रहे हो। अभी एक प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। अभी फॉर एग्जाम्पल एक इन्वेस्टिगेशन चल रही है, ठीक है, इन्वेस्टिगेशन में आ, आपको किसी ने अपॉइंट किया इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, तो आप उसके पर्सपेक्टिव से ही करोगे ना। तो वो पर्सपेक्टिव हटाने के लिए आपको न्यूट्रल होना पड़ेगा। तो आपकी Research कहीं ना कहीं ऑब्जेक्टिविटी लाने के लिए वो इंक्लाइनेशन हटाना पड़ेगा, बायसनेस हटाना पड़ेगा, right. That is what we mean by objectivity. Then reliability, आप जो कर रहे हो भाई वो रिलायबल है कि नहीं, आप कैसे कर रहे हो। तो reliability with regards to research is consistency. आप अगर किसी चीज़ को रिलायबल, आप जैसे फॉर एग्जांपल आप आज आपने कुछ चीज़ किया, आप चार महीने आपने ब्रेक ले लिया, फिर उसके बाद आपने उसमें, तो चार महीने में बहुत सारी चीज़ें ऐड होंगी उसमें, तो वो वेरीफाइबिलिटी या कैसे कैसे आप ऐड करोगे, उसके लिए consistency has to be there. That is something called as like reliability. Then validity. Validity का मतलब क्या होता है? Validity in research mainly stands for accuracy of procedures, research instruments, test etcetera. जो आप कर रहे हो बराबर है कि नहीं, तो वैलिड कैसे है वो उसकी एक्यूरेसी पे डिपेंड करेगा। Then accuracy itself, validity और एक्यूरेसी में क्या फर्क है? It is firmly identified with legitimacy या प्रिसीजन, कि आपकी चीज़ें बराबर हैं कि नहीं, लेजिटिमेट हैं कि नहीं, दैट इज एक्यूरेसी. बट वो बराबर है उसको कंफर्म कैसे करते हो, that is called as validity. वो बराबर है वो कंफर्म भी होनी चाहिए। तो एक्यूरेसी, कोई चीज़ एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन है, जैसे आपने बोला कि नहीं ये hundred plus hundred is two hundred, तो मे बी अब वो हंड्रेड और हंड्रेड एक्यूरेट है कि नहीं, ठीक है, वो टू हंड्रेड उसको वैलिडेट कर रहा है कि हाँ ठीक है बराबर जो आपने किया वो बराबर है। तो पहले एक्यूरेसी आती है, देन वैलिडिटी, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया, बट एक्यूरेट होगी तो ही वैलिड उसके बाद ही वैलिडिटी का सवाल आएगा। तो दोनों चीज़ें होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन है बट कोई वैलिडिटी नहीं है, तो वैलिडिटी मतलब कंफर्मेशन ऑफ एक्यूरेसी, दोनों को हमें साथ में लेकर के चलना है, right. Then we have credibility कि क्या कर रहे हो भाई, उसका मतलब क्या है। So it is the utilization of test, well spring of data and the best techniques in the exploration. भाई आपने ऐसी चीज़ें, आपने ऐसे मेथड्स, आपने ऐसी टेक्निक्स यूज़ किया रिसर्च में जिनको कोई कंसिडर ही नहीं करता, जिनकी क्रेडिबिलिटी ही नहीं है। तो एट द एंड जो भी आप कर रहे हो अगर वो उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं है तो उसको कोई कंसिडर नहीं करने वाला है। तो आप ऐसी जगह से डेटा उठा रहे हो जिसको कोई जानता ही नहीं है, तो कहीं ना कहीं आपको डेटा का सोर्स आपका क्रेडिबल होना चाहिए। तो trade off between primary and secondary data, भी एक अच्छी रिसर्च तब होती है जब आप प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों डेटा को कंसिडर कर रहे हो। जैसे मैंने कोई रिसर्च किया उसमें मुझे पता चला कि भाई ये ये, ये मेरा हाइपोथेसिस आया कि जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक स्टडी किया कि मेन एंड वुमेन में से कितने परसेंट लोग वर्किंग है in IT sector let's say. तो अब आईटी सेक्टर मुझे पता चला कि पचास परसेंट लोग काम करते हैं और पचास परसेंट मेन और पचास परसेंट वुमेन, दोनों का इक्वल आया। बट ये तो मेरा प्राइमरी डेटा के बेसिस पे हो गया, बट सेकेंडरी डेटा भी तो होगा। आईटी सेक्टर का ऑलरेडी कुछ रिसर्च पब्लिश्ड होगा, कुछ ना कुछ तो इन्फॉर्मेशन होगा। तो मुझे अगर मैं बिना सेकेंडरी डेटा को पढ़े ही प्राइमरी डेटा ही डायरेक्ट पब्लिश कर दे रहा हूँ तो वो क्रेडिबिलिटी कम हो जाती है। बट अगर मैं दोनों को यूज़ करता हूँ कि हाँ ऐसा ऑलरेडी हो रखा था और मैं दोनों को कंपेयर करता हूँ, फिर अपना एनालिसिस निकालता हूँ, तो दोनों का जो मेरा बैलेंस रख के चलूँगा, that is called as trade off. Trade off is nothing but keep the balance between primary and secondary data. तो दोनों का अगर मैं बैलेंस करके चल रहा हूँ तो वो मेरी क्रेडिबिलिटी को बढ़ाता है, right. Then generalability, what is called as generalize generalizability. तो किसी चीज़ को आप जनरलाइज कर सकते हो क्या, जिस चीज़ को हम बोल रहे हैं, the sample considered is the representative of the whole population, so the finding should also be applicable to the whole population. तो अब लाइक हम सौ करोड़ लोग हैं, उसमें से आप सौ करोड़ का एनालिसिस नहीं कर सकते। अगर आपने एनालिसिस किया लेट्स से पचास हज़ार लोगों का या एक लाख लोगों का, लेट्स बहुत ज़्यादा नंबर हो गया, लेट्स से हज़ार लोगों का है, अब हज़ार लोगों का आपने नहीं किया, आपने उसमें से हज़ार में से सौ लोगों का सैम्पल चूज़ किया, तो सौ लोगों पे आपने एनालिसिस किया, बट वो एट द एंड वो सौ लोगों का जो कंक्लूजन है वो आप पूरी पॉपुलेशन को अप्लाई करने वाले हो, राइट। तो आपका जो सैम्पल है वो इस तरीके से डिज़ाइन होना चाहिए, आपका क्वेश्चंस, आपको लाइक पूरा ओवरऑल आपका रिसर्च प्लान इस तरीके से होना चाहिए कि वो सौ लोगों का इन्फॉर्मेशन, डेटा या कॉन्सेप्ट जो भी आपका आउटकम निकला है, जो भी आपका कंक्लूजन निकला है, वो जनरल का कंक्लूजन होना चाहिए कि आप जनरलाइज कर सको चीज़ों को। That is what is something called as generalizability. Then something called as empirical research. Empirical research is based on real life experiences, direct experiences और observation by the research. अब मतलब मैंने किसी और के observation, किसी और के experience के basis में कुछ बोल दिया कि this is what it means, that is not my research. अगर कोई चीज़ मेरी रिसर्च है, मैं उसे अपना क्लेम कर रहा हूँ, तो मेरा डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट वहाँ पे ज़रूरी है, right? Until and unless I am directly involved with something, I should not be one the uh, the one claiming it. तो वहाँ पे that is what's called as कि आपका रिसर्च एम्पिरिकल होना चाहिए, आपके खुद के ऑब्जर्वेशन, आपके खुद के एक्सपीरियंसेस, आपके खुद के डायरेक्ट सेंसरी, लाइक आप अपने खुद के सेंसेस से, जिन्हें हम बोलते हैं ना पांच सेंसेस हैं, आप जिससे जो है टच, स्मेल, फील, विजन, जो भी चीज़ें हमारे पांच सेंसेस में काउंट हो रही हैं, पांच या छः आप बोल दोगे, तो आप अपने खुद के सेंसेस से आपने ऑब्जर्व करना हो, किया होना चाहिए, आपने फील किया होना चाहिए, आपने एक्सपीरियंस किया होना चाहिए। Until unless that you are doing तो मतलब नहीं है, राइट। तो उसको हम रिसर्च नहीं बोलते। तो एम्पेरिकली, एम्पेरिकल रिसर्च का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। Systematic, it each researcher should follow a definite procedure. आपने क्या किया है, आपका प्रोसीजर डिफाइन होना चाहिए, आपने कैसे किया है, एक सिस्टमैटिक तरीके से होना चाहिए। कुछ भी कर दिया आपने, बोला नहीं ये बहुत अच्छा है, तो at the end that does not make sense. It has to be somewhere systematic. आप किसी और को अगर आपने लाइक एक और कॉन्सेप्ट है कि आपकी रिसर्च रेप्लिकेट की जानी चाहिए। तो like moving on to the next point, point number L आप देख सकते हो, रेप्लिकेबल। तो आपका रिसर्च रेप्लिकेबल होना चाहिए कि जो आपने किया है कोई और भी वो चीज़ कर सके। तो this characteristics allows the result of the research to be confirmed by repeating the study and after that building a sound basis for making decision. तो आपकी कंक्लूजन, आपकी थियरी को कोई दोबारा था टेस्ट कर सके सेम प्रोसीजर को फॉलो करते को, वो कब होगा? जब आपने रिसर्च सिस्टमैटिक रखा है। Until unless it is system, आप कुछ भी कर रहे हो अपने तरीके से, कोई प्रोसीजर ही नहीं है, कोई सिस्टम ही नहीं है, तो लोग कैसे उसको वेरीफाई करेंगे, कैसे कोई टेस्ट कर पाएगा? तो वो सिस्टमैटिक रखना, एक क्लियर कट प्रोसीजर रखना बहुत ज़रूरी है, राइट। तो रिप्लिकेबिलिटी आ जाएगी ऑटोमेटिकली। तो हमारा एक और पॉइंट कवर हो गया। नाउ कंट्रोल्ड फैक्टर्स, कुछ फैक्टर्स कंट्रोल होते हैं। In research various factors may affect the outcome and some are take, uh, and some are taken as controlled factors whereas the others are tested for possible outcomes. तो कुछ जैसे आप जनरली हम देखते हैं कुछ वेरिएबल्स, कुछ फैक्टर्स डिपेंडेंट हो, कुछ वेरिएबल्स डिपेंडेंट होते हैं, कुछ इंडिपेंडेंट होते हैं। तो आप कुछ uh, कुछ चीज़ों पे आप चेंजेस करते हो और उसका इम्पैक्ट दूसरे पे ऑब्जर्व करते हो, तो वो जो चेंजेस आप कर रहे हो वो कुछ ना कुछ आपके हाथ में होना चाहिए। आप अगर किसी चीज़ पे ऑब्जर्व कर रहे हो या किसी चीज़ का इम्पैक्ट कोशिश कर रहे हो या किसी चीज़ का रिलेशनशिप एस्टैब्लिश कर रहे हो या स्टडी कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं एक फैक्टर कंट्रोल या एक पार्ट या कुछ पार्ट आपके कंट्रोल में होना चाहिए जिसको आप मैनिपुलेट कर सको अपने हिसाब से, ताकि आप उसका इम्पैक्ट या उसका नज़रिया जो आपके अनकंट्रोल्ड फैक्टर्स हैं उस पर आप उनका कहीं ना कहीं बिहेवियर नोटिस कर सको या ऑब्जर्व कर सको या रिसर्च कर सको। तो वो कंट्रोल फैक्टर्स भी आपका रिसर्च डिज़ाइन ऐसा होना चाहिए कि जनरली होते ही हैं, बट आपके रिसर्च डिज़ाइन में भी होने चाहिए। साइक्लिकल का मीन्स है रिसर्च इज अ कहीं ना कहीं रिपीटेटिव प्रोसीजर कि ये कभी खत्म होने वाली चीज़ नहीं है, आप बार बार इसको करते रहते हो। It is a cycle, it begins with an issue and finishes with an issue. कि आपने, आप सारे प्रॉब्लम्स तो सॉल्व नहीं कर सकते, आप, आपने एक इशू देखा उसको सॉल्व करने बैठे तो आपने मे बी पॉसिबल सोल्यूशन की तरफ या सब, सब उस इशू को समझने के या जनरलाइज करने की, एक्सप्लेन करने की कोशिश की, बट उसके साथ साथ और भी कई सारे इश्यूज रेज होने वाले हैं। तो आप कहीं से शुरू करते हो और कहीं जाके खत्म करते हो और आप मे बी आप उसको कंटिन्यूस कर सकते हो। तो that is what is called as cyclical. And At the end we something we call it as logical. अगर कोई चीज़ लॉजिकल नहीं है भाई, आपने बहुत प्रोसीजर सब कुछ बराबर किया बट उसमें कहीं पर लॉजिक ही नहीं है। अब लॉजिक क्या होता है? Logic is nothing but general, like हम जिसको हम बोलते हैं कि आपका जो कॉमन सेंस है, तो कॉमन सेंस या एक जनरल ऑब्जर्वेशन या एक जनरल सिनेरियो मार्केट में दुनिया में क्या चल रहा है, तो वो लॉजिकल होना चाहिए। तो statement great research is coherent infers that examination is guided by the standards of sensible thinking. Sensible thinking मतलब कॉमन सेंस, जिसे हम लाइक एक कहावत है कि common sense is very uncommon, but आप एज अ रिसर्चर अगर कॉमन सेंस नहीं अप्लाई कर रहे हो कहीं पर तो मज़ा नहीं है। तो that is what is called as logical. Now this was characteristics of a research. Now we are moving to something called as scientific method. तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंटिफिक मेथड क्या होते हैं? अब जब साइंस वही चीज़ें रिपीट होंगी बट साइंटिफिक में ये चीज़ें कंपलसरी हो जाती हैं। जैसे रेप्लिकेबिलिटी, जब भी साइंटिफिक रिसर्च की बात करोगे तो रेप्लिकेबिलिटी कंपलसरी। अगर आप किसी चीज़ को रेप्लिकेट नहीं कर सकते, दोबारा से नहीं कर सकते, तो वो साइंटिफिक नहीं मानी जाती। तो वहाँ पे एक कंपलसरी है कि रेप्लिकेबल होना ही चाहिए। प्रिसीजन, आप यहाँ पर एक गलती एक मिस्टेक नहीं कर सकते। आप समझिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आप एक चिपसेट या एक कोई भी तार यहाँ से वहाँ हो गई तो कहीं ना कहीं उसका रिजल्ट कुछ अलग आने वाला है, उसका आउटकम कुछ अलग आने वाला है। तो that is where precision becomes the most important thing. तो प्रिसाइसनेस बहुत ज़रूरी है। देन हम बोलते हैं फॉल्सिफाइबिलिटी। ना फॉल्सिफाइबिलिटी का मतलब क्या होता है कि theories that can not be tested और falsified are not scientific theories and any such knowledge is not scientific knowledge. Science को हमेशा फॉल्स किया जा सकता है, आप हर थियरी को फॉल्सिफाई कर सकते हो। This is what it means. अगर आपके मेथड्स फॉल्सिफाई नहीं किए जा सकते तो नहीं। फॉल्सिफाई का मतलब क्या होता है कि जो चीज़ ज़रूरी नहीं है हर, लाइक यहाँ पे हमेशा कंडीशंस चलती हैं, तो अगर आप एक पर्टिकुलर सिनेरियो कुछ कंडीशंस में चीज़ें करोगे तो बराबर रिजल्ट आएगा, कंडीशन बदलेंगी तो रिजल्ट बदलेगा। That is called as falsification. तो थियरीज फॉल्सिफाई करने आना चाहिए, उनको टेस्ट करने आना चाहिए कि आपकी कंडीशंस बदल गई तो रिजल्ट आउटकम बदल गया, right. Now at the end something called as parsimony. Now what does it mean with uh, when there are multiple explanation of a phenomenon, scientist may always accept the simplest or logically most economical explanation. भाई एक ही चीज़ है जिसके बहुत सारे मतलब हैं, तो उसमें से सबसे सेंसिबल, सबसे logical, generally accepted simple method कौन सा है, सिंपल एक्सप्लेनेशन कौन सा है, सिंपल सा आंसर कौन सा है, उसी को एक्सेप्ट करते हुए चलना है। अगर चीज़ें कंफ्यूज कर रही हैं तो कंफ्यूज नहीं होना है, जो सिंपल है उसी को लेकर के चलना है, कंफ्यूजिंग चीज़ों को कंसिडर नहीं करना है। तो again it it is nothing but common sense, but common sense and logics to the research और साइंटिफिक मेथड्स, तो ये होने ही चाहिए।
Now aims of research as a scientific activity. जब भी आप कोई साइंटिफिक एक्टिविटी कर रहे होते हो तो क्यों कर रहे होते हो, क्या क्या आपके एम है, क्या आपका इरादा है, क्यों आप कर रहे हो। तो तीन तीन उसके मेजर रीजंस बताए गए हैं। या तो आप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हो, साइंटिफिक मेथड से आप साइंटिफिक एक्टिविटी कर रहे हो, तो कुछ ना कुछ तो समाज में प्रॉब्लम है, सोसाइटी में प्रॉब्लम है, जिसको आप सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हो अपने Research से। या फिर आप एक साइंटिफिक थियरी बिल्ड कर रहे हो, यस it's a possibility कि आप साइंटिफिक थियरी बिल्ड करने के लिए भी Research कर सकते हो एक साइंटिफिक एक्टिविटी में। एंड अगर ये दो नहीं है तो तीसरा फिर आपका कहीं ना कहीं किसी चीज़ का प्रेडिक्शन होगा। तो जनरली हम जैसे फॉर एग्जांपल किसी चीज़ को प्रेडिक्ट करना है कि भाई क्या होने वाला है, क्लाइमेट में क्या चेंज होने वाला है, क्लाइमेट कैसे जाने वाला है, कब जो है लाइक लेट्स से हमारा अर्थक्वेक का कोई सिनेरियो तो नहीं है, हम तो ये सब प्रेडिक्शंस के लिए हम कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ साइंटिफिक Research कर रहे हैं, साइंटिफिक एक्टिविटी कर रहे हैं और नए नए टूल्स टेक्नोलॉजीज डेवलप कर रहे हैं, आ, समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये हमारे aims of research as a scientific activity नज़र आते हैं। Now types of validity, तो आप किसी चीज़ को वैलिडिटी, कोई चीज़ वैलिड है कि नहीं, उसको वैलिडिटी को कैसे टेस्ट करते हो, तो ये उसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि टाइप्स ऑफ वैलिडिटी में क्या क्या चीज़ें आती हैं। तो एक होती है internal validity. Internal validity, with higher internal validity, a researcher is able to establish a better causal relationship between two or more variables. तो आप खुद से आपके कंट्रोल फैक्टर से आप इंटरनली किसी दो फैक्टर्स के बीच में, दो वेरिएबल्स के बीच में कॉज एंड इफेक्ट वाली रिलेशनशिप है या कॉजुअल रिलेशनशिप है, आप उसको बेहतर बना सकते हो अगर वो चीज़ें इंटरनली वैलिड हैं। जितनी ज़्यादा वैलिडिटी इंटरनली हायर होगी उतनी अच्छी चीज़ें हो सकती हैं। External validity means external factors that can affect the study must be controlled. जो चीज़ें आपके स्टडी के बाहर की चीज़ें हैं तो उन्होंने भी, उनको भी कहीं ना कहीं जो बाहर के फैक्टर्स हैं जो आपके कंट्रोल में नहीं है, जो आपके बाहर से, जो आपके दायरे में नहीं है, तो वो भी कहीं ना कहीं वैलिडिटी प्रोवाइड करते हैं। उन चीज़ों में भी आपका कंट्रोल या वैलिडिटी का कुछ ना कुछ इम्पैक्ट आपके Research पर पड़ता है। Face validity means that the survey and questionnaire accurately measure what they are supposed to measure. मतलब किसी को आपका क्वेश्चनेयर या सर्वे देख के ही आइडिया लगना चाहिए कि हाँ ये क्या चल रहा है। तो जो जो लाइक टाइटल देख के ही समझ आ जाता है कि इसका मतलब क्या है, डिटेल में पढ़ने की जरूरत ना पड़े। तो वो फेस से ही वैलिडिटी होना चाहिए कि भाई जो टाइट क्वेश्चनेयर एंड ये ऑन the face दिखने वाली चीज़ें हैं, आपके सर्वे एंड क्वेश्चनेयर के जो मेथड्स हैं, जो टेक्निक्स हैं, जो फॉर्म्स हैं, वो एक्यूरेट होना चाहिए और वो एक्यूरेटली आपके प्रॉब्लम को या आपके Research को मेजर करने चाहिए। Now content validity, They, uh, this indicate measures all aspects of the construct and not just a part of it. मतलब पूरा का पूरा आपका कंटेंट Research का जो है वो वैलिड है कि नहीं, उसे भी वैलिडिटी को चेक करना, मेजर करना ज़रूरी है। क्राइटेरियन वैलिडिटी, जो क्राइटेरियाज आपने लगाए हैं वो वैलिड है कि नहीं वो देखना भी तो ज़रूरी है। The indicator corresponds with and is Predictive of measurements using related indicators. तो भैया आप किन क्राइटेरियाज या किन चीज़ों के बेसिस में कर रहे हो तो वो सारी चीज़ें भी वैलिड होनी चाहिए। Constructive validity, the indicator measures the construct in a manner that is convergent with the measures in terms of direction के भैया किस डायरेक्शन में और किस तरह काम करना है, क्या आपकी चीज़ें कंस्ट्रक्ट कैसे कर रहे हो, उसका भी वैलिड होना उतना ही ज़रूरी है, उतना ही इम्पॉर्टेंट है, right. Now moving on to the next topic that is types of research. कि भैया हमने Research समझ लिया, Research क्या होता है, उसके गोल्स क्या होते हैं, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, उसकी वैलिडिटी कैसी होती है। तो उन सब के बाद हमें समझना ज़रूरी है कि Research कितने तरीके की होती है, कितने टाइप्स की होती है। तो अभी सबसे पहले हमने जो सबसे पॉपुलर है तीन टाइप्स की Research हमने रखा हुआ है कि एक है फंडामेंटल Research, एक है अप्लाइड Research और एक है action research. Now fundamental research का मतलब क्या होता है? फंडामेंटल Research मतलब ऐसी Research जहाँ पे आप कुछ ना कुछ फंडामेंटल डेवलप कर रहे हो, कुछ ना कुछ बेसिक लाइक ग्राउंड लेवल पे काम कर रहे हो, कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट डेवलप कर रहे हो। अप्लाइड Research मतलब किसी चीज़ को आप अप्लाई कर रहे हो। नाउ यहाँ पे फंडामेंटल जैसे फॉर एग्जांपल साइंस, साइंस मैंने कोई थियरी बना दी तो मेरी फंडामेंटल Research, बट उसी थियरी को यूज़ करके मैंने कोई टेक्नोलॉजी डेवलप किया तो वो आ जाएगा मेरा अप्लाइड Research में। और उस अप्लाइड Research टेक्नोलॉजी बन गई, अब उस टेक्नोलॉजी को मैं यूज़ करने के लिए कोई अगर कुछ Research कर रहा हूँ तो वो मेरा एक्शन आ जाएगा कि यहाँ पे एक्शन इंपॉर्टेंट है, किसी चीज़ को काम करना इंपॉर्टेंट है। तो अभी जैसे फॉर एग्जांपल हम नेचर ऑफ डेटा की बात करें तो फंडामेंटल Research के लिए आपको क्वालिटेटिव डेटा लगता है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप फंडामेंटल्स और कॉन्सेप्ट्स और थियरीज की बात कर रहे हो तो क्वालिटेटिव डेटा लगेगा, क्वालिटेटिव Research ज़्यादा होगी। अप्लाइड Research में बात करोगे तो एप्लीकेशन है तो क्वांटिटेटिव ऑफकोर्स लगने वाला है कि भाई कैसे अप्लाई करना है, आप जब तक नंबर्स नहीं आएंगे तो आप अप्लाई कैसे करोगे। किस तरीके की फाइंडिंग्स होती हैं, तो जनरली फंडामेंटल्स में आप चीज़ों को एक्सप्लेन करते हो तो एक्सप्लेनेटरी Research आ जाता है, बट जब आप अप्लाई कर रहे हो तो आप एक्सप्लेन नहीं कर रहे हो, आप एक्सप्लोर कर रहे हो कि एप्लीकेशन में चीज़ें कैसे हो रही हैं कैसे नहीं हो रही हैं, राइट। आपका यहाँ पे एक्सपेरिएंशियल मैनिपुलेशंस पॉसिबल है कि नहीं, तो कहीं ना कहीं आप फंडामेंटल के टाइम पे एक्सपेरिमेंट कर रहे हो तो कि जो फंडामेंटल जो थियरीज आप बता रहे हो वो बराबर है कि नहीं, उसके लिए एक्सपेरिमेंटल हो एक्सपेरिमेंट्स होते हैं। बट अप्लाइड के टाइम पे एक्सपेरिमेंट्स ऑलरेडी हो चुके हैं, वो थियरी बन चुकी है, अब आप उसको अप्लाई कर रहे हो, तो that is why यहाँ पे नॉन एक्सपेरिमेंटल आ जाता है कि एक्सपेरिमेंट का स्टेज के ये आगे हो चुका है। एंड अगर आप उसमें अप्रोच की बात करो तो फंडामेंटल में लॉन्गिट्यूडनल Research है, कहीं ना कहीं आपको एक डायरेक्शन में एक टाइम पे और एक टाइम फ्रेम के हिसाब से चलना पड़ेगा। एंड अप्लाइड के टाइम पे क्रॉस सेक्शनल हो जाता है कि भाई एक का दूसरे, एक का एप्लीकेशन दूसरे पे, दूसरे का तीसरे पे, आप कहीं ना कहीं एक दूसरे से कनेक्टेड चीज़ें कर रहे होते हो, तो that is why we call it as cross sectional, right. Next जो चीज़ है हमारी वो है exploratory research, explanatory and descriptive research. तो सबसे पहले अगर हम बात करें डिस्क्रिप्टिव Research की, तो डिस्क्रिप्टिव Research मतलब it attempts to describe systematically a situation, problem, phenomenon etcetera. तो आप किसी चीज़ को डिस्क्राइब कर रहे हो, लाइक किसी चीज़ को Not explanation, explanation को हम एक्सप्लेनेटरी बोल देते हैं, बट डिस्क्राइब करना, बस उस चीज़ को एज इट इज जैसा है वैसा बताना, that is called as descriptive. Like for example structure of a system, organisation etcetera, कि ये कंपनी ऐसी है, हमने डिस्क्राइब कर दिया कि यहाँ पे इतने लोग काम करते हैं, ऐसा है ना। उसी चीज़ को अगर आप एक्सप्लेन कर रहे हो कि भाई ये ऐसा क्यों है, ऐसा नहीं होता तो कैसे होता है, ऐसा है तो क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, आप जब एक्सप्लेनेशन देना शुरू करते हो that is called as explanatory research. तो आप किसी चीज़ को क्लैरिफाई कर रहे हो, तो explanatory research attempts to clarify और explain why and how there is relationship between two aspects of a situation और फेनोमेनन। जब आप उस सिचुएशन को बस बता रहे हो तो that is descriptive, जब उसको आप एक्सप्लेनेशन दे रहे हो तो that is explanatory. जैसे फॉर एग्जांपल ये पीपीटी आपके सामने स्क्रीन पे नजर आ रही है तो this is a description की चीज़ें लिखी हुई हैं, बट इन्हीं चीज़ों को अगर मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ आपके सामने तो this is more of explanatory. तो वही चीज़ है कि आप, आपने किसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बता दिया कि ये ऑर्गेनाइजेशन तब शुरू हुई थी और इसमें इतने लोग काम करते हैं, तो that is description. But उसी ऑर्गेनाइजेशन को बता रहा हूँ कि कब क्यों शुरू हुई थी, कितने लोगों ने काम किया और कैसे इतने लोग आए, धीरे धीरे इनकी क्या ज़रूरत है, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, क्या क्या फैक्टर्स इंक्लूडेड है, तो वो एक्सप्लेनेटरी में आ जाएगा। Now correlational, correlational का मतलब होता है दो चीज़ों के बीच में रिलेशन एस्टैब्लिश करना, टू डिस, टू डिस्कवर और establish the existence of a relationship, association और interdependence between two और more aspects of a situation. दो चीज़ों के बीच में आप रिलेशन बता रहे हो तो उसको हम बोलते हैं कोरिलेशनल। एस्टैब्लिश करना या पता लगाना या कुछ भी हो सकता है, बट दो चीज़ों के बीच में रिलेशन। जैसे क्या क्या हो सकता है, जैसे हाइट एंड वेट, कि किसी की हाइट इतनी है तो वेट कितना है, वो हाइट और वेट का क्या रिलेशनशिप है, कि मोटे लोग ज़्यादा भागते हैं कम भागते हैं, दो चीज़ें हो गई रिलेशनशिप। पतले लोग कितना भागते हैं, मोटे लोग ज़्यादा खा रहे हैं कि पतले लोग ज़्यादा खा रहे हैं, तो एक हो गया आपका कि मोटा या पतला होना, और दूसरा हो गया आपके खाने की स्पीड या कितना खाना, क्वांटिटी, तो कुछ भी हो सकता है। लाइक जस्ट रैंडम एग्जाम्पल बोलोगे सर आप रेसिस्ट हो, लोगों को मोटा पतला ऐसा बोल रहे हो, अरे मैं सिर्फ एग्जाम्पल दे रहा हूँ, it's not something that is how nature is. किसी कोई मोटा है, कोई पतला है, कोई कम खाता है, कोई ज़्यादा खाता है, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। उसके बाद है एक्सप्लोरेटरी। एक्सप्लोरेटरी रिसर्च मतलब आप कुछ चीज़ एक्सप्लोर कर रहे हो, आप एक्सपीरियंस कर रहे हो, कुछ एडवेंचर कर रहे हो। So when, when the objective is to explore an area where little is known और to investigate the possibility of launching a particular research study, मतलब ऐसी चीज़ जो किसी ने नहीं किया या बहुत कम लोगों ने किया है, आप उसको एक्सपीरियंस कर रहे हो, आप उसको कहीं ना कहीं एडवेंचर की तरह ले रहे हो, that is called as exploratory. And, uh, यहाँ पे एक लास्ट में एक वर्ड है एक्शन रिसर्च, जिसको हम, हमने नाम दिया है M, uh, what, what we call it as emancipatory. तो कहीं ना कहीं डिपेंडिंग अपॉन आप कुछ एक्शन कर रहे हो, कुछ चीज़ें कर रहे हो, तो जैसे यहाँ पर भी एक्शन रिसर्च है, यहाँ पर भी हमारा एक्शन रिसर्च आ जाता है, राइट। नाउ थोड़ा सा डिफरेंसेस हैं कि क्या फ़र्क है, क्योंकि एग्जाम में से क्वेश्चन आते हैं तो थोड़े से हम डिफरेंसेस निकालने की कोशिश कर रहे हैं कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च और एनालिटिकल रिसर्च में क्या फ़र्क है। तो descriptive research answers question such as what और what it is और what it was, that is problem को डिस्क्राइब करता है। जबकि एनालिटिकल रिसर्च क्या करता है, एनालिटिकल मतलब आप चीज़ों को एनालाइज करते हो, तो एनालिसिस में व्हाट नहीं होता, वाई की बातें कर रहे हो। तो it in this researcher, uh, In this researcher uses facts to explain why it has occurred और how it has occurred. तो why and how पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। Descriptive research includes survey and fact finding inquiries with adequate interpretation, but uh, analytical research attempts to make critical evaluation of the material. यहाँ पे आप फैक्ट और डेटा सिर्फ कलेक्ट कर रहे हो या मे बी डिस्क्राइब कर रहे हो या सिर्फ बता रहे हो, बट यहाँ पे हम उनका एक्चुअल क्रिटिकली इवेल्युएट करते हैं या मे बी एनालाइज करते हैं। That is why it is analytical research. अब एग्जाम्पल दिया हुआ है, for example analysing the trend of rising corona virus cases, ये आपने ऑब्जर्व किया, ठीक है। नाउ क्यों बढ़ रहे हैं उसका explanation. So analysing the reason behind the rise in corona virus cases, उसके लिए आपको एनालिटिकल होना पड़ेगा। आपने सिर्फ ऑब्जर्व किया, डिस्क्राइब कर दिया तो डिस्क्रिप्टिव हो गए, बट उसके पीछे का अगर आप रीजन, लाइक ये what what is the question that is being described in descriptive research, but analytical में हम वाई की तरफ जा रहे हैं कि why it is happening, why it is like this, right. That is the major difference between descriptive and analytical research. Now difference between fundamental and applied. Fundamental in research includes uh, it makes additions to existing knowledge. Yes, आप कोई फंडामेंटल चेंज कर रहे हो, आप कोई थियरी बदल रहे हो, आपने कोई नया नॉलेज किया, कोई नया थियरी, आप कुछ नया ज्ञान आपने ऐड किया है। It use to find out solutions to existing problems. आप एप्लीकेशन कब करते हो, किसी चीज़ को अप्लाई करके किसी चीज़ को सॉल्व करने की कोशिश करते हो और उसके नए नए सॉल्यूशंस फाइंड करते हो, that is called as applied research. Fundamental research is used to discover new things और any invention. It is used in application. वो इन्वेंशन को आप यूज कैसे करते हो, that is applied research. It is extensive in nature, it is intensive in nature. Now extensive का मतलब क्या होता है, इंटेंसिव का मतलब क्या होता है कि आप कहीं ना कहीं जब एप्लीकेशन करते हो तो आपको चीज़ें इंटेंस तरीके से करना पड़ेगा, बट फंडामेंटल के टाइम पे आप इंटेंस नहीं हो सकते। आप मे बी टाइम लो कैसे करो, आप डिटेल में आपको जाना पड़ेगा, आपको हर चीज़ को हर तरीके से कहीं ना कहीं टाइम देना पड़ेगा, हर तरीके को जिस हिसाब से ज़रूरी है वैसे करना पड़ेगा। यहाँ पर इंटेंसिटी से उतना फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि अगर आपने बहुत तेज़ बहुत अच्छे से करने के चक्कर में कुछ मिस आउट कर दिया तो थियरी आपकी अलग तरीके से होगी। तो it is time consuming, इसमें ज़्यादा टाइम लगता है एंड आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, मे बी ज़्यादा लोगों की इन्वॉल्वमेंट होगी। बट एप्लीकेशन में आप कहीं ना कहीं देखते हो कि एफिशिएंसी और इन सब चीज़ों पे हम ज़्यादा बात कर रहे हैं, that is that is why it is called as intensive in nature, right. Now moving on to the difference between deductive and inductive. ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको इंपॉर्टेंट मार्क करके ले लीजिए। मोस्ट ऑफ the time her exam में इसके ऊपर एक ना एक क्वेश्चन आता ही है, डिडक्टिव एंड इंडक्टिव रिसर्च। तो क्या होता है इनका मतलब? डिडक्टिव रिसर्च का मतलब होता है जब चीज़ों को आप डिड्यूस करते हो। डिड्यूस मतलब आप चीज़ों को कम करते जाते हो। मतलब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे general to specific, it is also known as top down और जनरल टू स्पेसिफिक। मतलब कोई चीज़ बहुत ज़्यादा है, आपने पूरे क्लास में चीज़ और उसको धीरे धीरे करके एक इंडिविजुअल की तरफ आ रहे हो, तो आप कहीं ना कहीं कंफर्म करते हुए आ रहे हो, तो that is called as general to specific. तो उसको डिड्यूस करना बोलते हैं कि आप डिडक्टिव होते जा रहे हो। तो Deductive research. इंडक्टिव मतलब चीज़ों को आप इंडक्ट करते जा रहे हो, लाइक जनरल बोलो तो चीज़ों को आप इंक्लूड करते जा रहे हो। मतलब आप पहले आप अकेले थे, अकेले आपने शुरुआत की और धीरे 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 बहुत सारी चीज़ें ऐड होते गई। तो that is more of specific to general, like general to specific, मतलब जनरली क्या हो रहा है, स्पेसिफिकली क्या हो रहा है। बट यहाँ पे स्पेसिफिकली पहले आपने देखा और अब आप उसको जनरलाइज करने की कोशिश कर रहे हो कि हाँ भैया हमारे यहाँ जैसे आप आपने बोला कि सूरज ईस्ट में उगता है, तो आपने देखा आपके घर के पास जो सूरज उग रहा है वो ईस्ट में उग रहा है, फिर आपने ये स्पेसिफिक हो गया। आप इसी चीज़ को जाके आपने गाँव गाँव, शहर शहर, दुनिया भर में जाके सब जगह ऑब्जर्व किया और आपने जनरलाइज कर दिया कि सब जगह सूरज ईस्ट में उगता है। तो that is inductive research की आप स्पेसिफिक टू जनरल हो रहे हो। बट आपने जैसे फॉर एग्जांपल जनरली आपने ऑब्जर्व किया कि जनरली आपने देखा कि ऐसा हो रहा है कि जब सूरज उगता है तो ज़्यादा धूप होती है, तो क्या सच में ज़्यादा धूप हो रही है तो क्या आपके यहाँ भी होती है क्या? तो आप वहाँ से स्पेसिफिक होते हो कि हाँ सब जगह हो रही है, तो मे बी पूरे देश में हो रही है, फिर आप बोलोगे नहीं हमारे स्टेट में भी हो रही है, हमारे डिस्ट्रिक्ट में भी हो रही है, हमारे गाँव में भी हो रही है। तो आप जनरल पहले आपने चीज़ें ऑब्जर्व किया और फिर आप उसमें स्पेसिफिक होते जा रहे हो। तो that is the difference between deductive and inductive. Deductive में हम जनरल टू स्पेसिफिक होते हैं, इंडक्टिव में हम specific to general. It is like deductive is like पहले बहुत सारे लोग थे, आप उसमें से कम करते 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 आप बहुत स्पेसिफिक चीज़ पे आ गए। इंडक्टिव मतलब पहले से आप स्पेसिफिक पे थे, अब आप उसको जनरलाइज कर रहे हो, तो उसमें ज़्यादा ज़्यादा लोगों को आप इंक्लूड करते जाओगे। So in deductive research theory is tested with the help of available information. In inductive research theories are formulated and news I new ideas are explored. कहीं ना कहीं आप नई चीज़ों की तरफ जाते हो क्योंकि आप जनरलाइज कर रहे हो। And deductive research begins with hypothesis कि आपके पास कुछ तो है टेस्ट करने के लिए जिसको आप टेस्ट कर रहे हो। पहले आपने जनरल पे टेस्ट किया, अब आप स्पेसिफिक पे टेस्ट कर रहे हो। इंडक्टिव में क्या हो रहा है, आपके पास एक क्वेश्चन है जिस क्वेश्चन का आप सोल्यूशन ढूंढने के लिए आपने पहले एक जगह ढूंढा, फिर दूसरी जगह, आप ऐसे कर कर करते सब जगह ढूंढने की कोशिश कर रहे हो, तो जनरली आपको उसका आंसर, आपको उसका सोल्यूशन मिला कि नहीं, that's a different story, but it is a research question that you get, right. तो ये है आपका डिडक्टिव एंड इंडक्टिव। ये समझ लीजिए, नहीं समझा आप रिपीट करके दोबारा से सुनिए, दोबारा से देखिए, because this is very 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 important. Mark करके रखिए, I can assure you hundred percent guarantee के साथ एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा डिडक्टिव एंड इंडक्टिव पे। कैसे क्वेश्चन आते हैं हम देखेंगे जब हम क्वेश्चन एंड आंसर्स देख रहे होंगे Research Aptitude के, तो उस टाइम पे हम देखेंगे कि इंडक्टिव एंड डिडक्टिव पे क्या क्या चीज़ें आती हैं, right. Now moving on to something called as structured and unstructured. ये बहुत सिंपल है, कोई चीज़ अगर प्रॉपर स्ट्रक्चर सिस्टमैटिक तरीके से तो स्ट्रक्चर्ड, कोई सिस्टमैटिक नहीं है तो अनस्ट्रक्चर्ड, क्योंकि जैसे चल रहा है फ्लो के साथ आप चलते जाओगे। तो everything that is part of research is predetermined, such as objective design, sample and question, that is called as structured research. In unstructured research, flexibility is allowed because it is not predetermined for formulating research. तो आप सिचुएशन के हिसाब से चल रहे हो। यहाँ पे क्या हो रहा है, it is more appropriate to determine the extent of problem, it is more appropriate to explore the nature of problem. कि आपको पता ही नहीं है कि प्रॉब्लम है क्या, तो आप कैसे उसके लिए प्लानिंग करोगे। बट जहाँ पे आपको प्रॉब्लम पता है तो उसके लिए आप प्लानिंग कर करके जा सकते हो। बट In case of when you don't know the problem, आपको समझना है तो उसके लिए आपको सिचुएशनल होना पड़ेगा। एंड स्ट्रक्चर जो होता है, जब आप क्वांटिटेटिव क्वालिटेटिव Research कर रहे हो, सॉरी क्वांटिटेटिव Research कर रहे होते हो, तो वहाँ पे आपका स्ट्रक्चर होता है कि आपको क्या डेटा कलेक्ट करना है, कैसे एनालाइज करना है, क्या टूल्स यूज़ करना है। तो वहाँ पे आपके पास सारी चीज़ें सिस्टमेटिक होनी चाहिए। बट क्वालिटेटिव Research में सिचुएशन के हिसाब से देख करके क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, उस हिसाब से हम चीज़ें करते हैं। तो जनरली क्वालिटेटिव Research अनस्ट्रक्चर्ड हो जाती हैं कई बार। तो अगर आपको चीज़ें नहीं पता है तो हम सिचुएशन के हिसाब से फ्लेक्सिबिलिटी देते हैं और उस हिसाब से काम करते हैं, Research करते हैं। तो that is the difference between structured and unstructured Research. Now ये एक, एक और छोटा सा है क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव। ये अभी तक हम बात करते आ रहे हैं क्वांटिटेटिव क्वालिटेटिव बार बार। तो qualitative Research in is inductive in nature and deals with phenomenons quality, कि आप क्वालिटी की बात करो और यहाँ पे चीज़ें आप इंक्लूड करते जाते हो कि जब क्वालिटी की बात होगी तो जितने ज़्यादा डेटा पॉइंट्स होंगे, जितनी ज़्यादा जगहों पे आप चेक कर सकते हो जनरल लोगों की क्वालिटी, लाइक हर जगह हम क्वालिटी की बात करते हैं, that is why quality inclusive हो जाती है। बट क्वांटिटेटिव हम सब जगह नहीं टेस्ट कर सकते। हम जैसे एक पॉपुलेशन है हज़ार लोगों की, तो हमने सौ लोगों पे टेस्ट किया तो सौ को हम उस बेसिस पे हम इंक्लूड करते हैं। तो हम एक स्पेसिफिक लोगों पे ही टेस्ट करते हैं एंड उस स्पेसिफिक के हिसाब से हम जनरलाइजेशन की तरफ जाते हैं। तो हम कहीं ना कहीं एक पूरी पॉपुलेशन में से एक स्पेसिफिक ले कर रहे हैं और उस पर टेस्ट करके उसी को जनरल समझ लेते हैं। तो it is deductive in nature कि आप पूरी पॉपुलेशन को नहीं कर रहे हो, उसमें से एक स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ पीपल या स्पेसिफिक क्लस्टर या जो भी आपने सैम्पल साइज लिया है, एक स्पेसिफिक सैम्पल पे काम करते हो। तो it is deductive in nature and deals with phenomenons quantity, right. And this is यहाँ पे सैम्पल साइज आपका, जब क्वालिटी की बात आती है तो आप सैम्पल साइज कहीं ना कहीं छोटा रखते हो, बट क्वांटिटी में आप बड़ा सैम्पल साइज रख सकते हो क्योंकि आपको सिर्फ नंबर्स और एनालिसिस और डेटा देखना है। बट क्वालिटी में आपको सिर्फ नंबर से काम नहीं चलेगा, वो नंबर्स क्यों है, क्या है, कैसे हैं, वो भी आपको देखना पड़ेगा। And qualitative talks about why, whereas quantitative talks about how much और how many. तो वो एक है कि कितना, क्वांटिटी मतलब कितना और क्वालिटी मतलब क्यों। तो वो दो क्वेश्चन है जिन पे हम बातें कर रहे हैं quantitative Research and qualitative Research में, right. One more thing, that is conceptual Research and empirical Research. Now conceptual Research का मतलब होता है it is used by philosophers and thinkers to develop new concepts और फॉर रीइंटरप्रिटेशन। कोई नया कॉन्सेप्ट बताना या किसी कॉन्सेप्ट को दोबारा से रीइंटरप्रेट, नया इंटरप्रिटेशन देने के लिए हम करते हैं कंसेप्चुअल Research. बट किसी चीज़ को हम एक्सपीरियंस के थ्रू, ऑब्जर्वेशन के थ्रू कहीं ना कहीं हम Research कर रहे होते हैं, that is called as empirical Research, right. तो कॉन्सेप्ट बताना आसान है बट एक्सपीरियंस करते समय चीज़ें अलग तरीके से होती हैं। तो it is conceptual Research is related to some abstract idea और थियरी, मतलब आपके पास कुछ आइडिया है, कुछ थियरी है, उसके बारे में आप बातें कर रहे हो। Empirical Research and researcher must formulate a working hypothesis कि भाई आप किस चीज़ पे एक्सपीरियंस लेना चाहते हो, क्या है आपका आइडिया, क्या है, आप जानना क्या चाहते हो, तो वो आपके पास उसको बोलते हैं हाइपोथेसिस। कहीं ना कहीं आपके पास शुरू से वो रेडी होना चाहिए, राइट।
Conceptual research is based on theoretical approach, whereas em-, uh, empirical research is based on experimental approach. कि भाई जब अगर आप बिना एक्सपेरिमेंट के आप एक्सपीरियंस लोगे कैसे, आप बुक पढ़ के तो एक्सपीरियंस नहीं ले सकते ना, तो एक्सपीरियंस लेने के लिए आपको एक्चुअली ग्राउंड में उतरना पड़ेगा, आपको आपके नाक कान आँख खुली रखनी पड़ेगी। That is what is empirical research is focusing on. Now दो चीज़ें लास्ट चीज़ हमारे टाइप्स ऑफ रिसर्च में आ रही है, लाइक ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज जो पॉसिबल है यहाँ पे की गई हैं। सो लास्ट कैटेगरी जो like we are trying to say, we call it something innovative research and incremental research. Now innovative research deals with the innovation of new ideas, new technology और a new technique to solve a problem. कि आप एक प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हो या कोई नया आइडिया लेकर के आ रहे हो, नई टेक्नोलॉजी लेकर के आ रहे हो या नया टेक्निक लेकर के आ रहे हो, कुछ ना कुछ आप नया कर रहे हो, that is called as innovation. But incremental research में क्या हो रहा है, in this improvement और extension of something occurs on existing thing. मतलब एक टेक्नोलॉजी है, उस टेक्नोलॉजी को आपने अपडेट कर दिया। अगर टेक्नोलॉजी को आप डेवलप कर रहे हो तो that is innovative research, but उसी टेक्नोलॉजी पे आपने अपडेट कर दिया, कुछ चेंजेस कर दिए, एक नया फीचर ऐड कर दिया, तो that is incremental research. कि एक सॉफ्टवेयर मैंने बनाया तो इनोवेशन हो गया, और सॉफ्टवेयर में चार नए फीचर्स ऐड कर दिए तो वो इंक्रीमेंटल हो गया। तो इनोवेटिव रिसर्च का एग्जाम्पल है, for example research for corona virus vaccine is innovative research, and incremental research conducted by a company to improve the product, कि भाई ये वैक्सीन की क्वालिटी कैसे इंप्रूव की जा सकती है, इसकी एफिशिएंसी कैसे इंप्रूव की जा सकती है, that is incremental research. Now दो और चीज़ें निकल करके आती हैं, these are not different things but समझना जैसा है कि एक साथ ही चलती हैं। Ex post facto research and historical research, दोनों का कॉन्सेप्ट सिमिलर है। एक्स पोस्ट फैक्टो मतलब कोई चीज़ हो चुकी है उसके बाद आप उसको ऑब्जर्व कर रहे हो। So ex ex post facto study और after the fact research is a category of research design in which the investigation starts after the fact has occurred without interference from the researcher. मतलब कोई चीज़ हो चुकी है उसको आप इन्वेस्टिगेट कर रहे हो, मतलब ex post facto, post facto मतलब फैक्ट को होने के बाद, पोस्ट द फैक्टो, सो कोई चीज़ होने के बाद आप कर रहे हो, that is ex post facto research. दूसरा हिस्टोरिकल रिसर्च, हिस्टोरिकल रिसर्च मतलब अगेन कोई चीज़ हो चुकी है, उसी के हिस्ट्री में कोई चीज़ हो चुकी है उसको आप रिसर्च कर रहे हो, तो it is similar to ex post facto research and usually focuses on the historical aspects of an issue, कि कोई चीज़ कैसे हुई है, आप बैकग्राउंड में जाकर के पिछले पहले कैसे हुई है उसको देखने की कोशिश करते हो, right. This is the types of research we have dealt with. एक और कॉन्सेप्ट है, एक और अप्रोच निकाल, एक कॉन्सेप्ट ऑफ अप्रोच निकल करके आता है, पॉजिटिविज्म एंड पोस्ट पॉजिटिविज्म का। क्या होता है ये पॉजिटिविज्म एंड पोस्ट पॉजिटिविज्म का, थोड़ा सा हम देखने की कोशिश करते हैं। So when we talk about positivist या पॉजिटिविज्म पैराडिगम या positivist paradigm, तो the term positivism was coined by French philosopher Auguste Comte. आप जैसे भी नाम दो भाई, हम वैसे ही पढ़ते हैं, बट ऑगस्ट कॉम्टे इन आप याद रखना, बट ये नाम स्पेलिंग याद रहे, लेकिन इस नाम को आप कैसे भी प्रोनाउंस करो, एट द एंड आपका ओरल एग्जाम नहीं होने वाला है, बट आपको नाम याद रहना चाहिए, पता होना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं इस पे सवाल आ जाते हैं कि भाई पॉजिटिव, पॉजिटिविज्म या पॉजिटिविस्ट पैराडिगम, इसका थियरिटिस्ट कौन है, कौन इसको प्रमोट कर रहा है। तो this is the guy, French philosopher, नाम है Auguste Comte. On the nineteen century, in the nineteen century and इस जो बाकी के लोग हैं जिन्होंने इसको कैरी आउट किया है उसमें आपके नाम आ जाते हैं Francis Bacon, John Locke and Isaac Newton. ये सारे लोग जो है कहीं ना कहीं इसी थियरी के प्रमोटर्स हैं या आप इसको आगे बढ़ाने वाले लोग हैं। So the term positivist has no negative connotation, मतलब आप पहले ही नाम बोल रहे हो कि पॉजिटिविस्ट, आपको हर चीज़ में पॉजिटिव रहना है। In this philosophy positivism mainly adheres to the ideas that factual knowledge gained through observation is trustworthy. मतलब किसी चीज़ को आप ऑब्जर्व कर सकते हो, कोई फैक्ट आप देख सकते हो, आप समझ सकते हो, आप खुद की ऑब्जर्वेशन के थ्रू कोई फैक्ट का फैक्चुअल नॉलेज आप गेन कर रहे हो, तो वो हमेशा ट्रस्टवर्दी होने वाला है। That is what we are trying to say. So positivism relies upon quantitative perceptions that that prompted that somehow कहीं ना कहीं प्रॉम्प्टेड मेजरेबल एग्जामिनेशंस। मतलब आप चीज़ें कहीं ना कहीं क्वांटिफाई कर रहे हो, क्वांटिफाइबल चीज़ें, और उनको आप कहीं ना कहीं मेजर कर सकते हो। तो ये दो दो चीज़ों पर फोकस किया गया। Here the role of researcher is limited to collect data and interpretation with the objectivity. तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ऑब्जेक्टिव तरीके की तरह से आप डेटा कलेक्ट करते हो और उसको इंटरप्रेट करते हो। Positivist usually adopt the deductive approach, मतलब आप कहीं ना कहीं चीज़ों को जो है रिड्यूस करते हुए जा रहे हो, आप जनरल टू स्पेसिफिक होते आ रहे हो। So the concentration is on facts, तो आप कहीं ना कहीं जनरल से आप फैक्ट्स की तरफ कॉन्सेंट्रेट करते हुए नजर आ रहे हो, that is deductive in nature. The researcher is independent and independent, that means maintaining minimal interaction with participants and research is purely objective and the world is external. मतलब रिसर्चर के पास फुल इंडिपेंडेंस है, रिसर्चर अपने तरीके से काम करता है यहाँ पे पॉजिटिविस्ट अप्रोच में। There is one reality, knowledge within knowledge within probability. So ये एक थियरी है जो पॉजिटिविस्ट फॉलो करते हैं, पॉजिटिविस्ट अप्रोच रखते हैं, right. Then what is post positivism? Now positivism हो गया, पॉजिटिविस्ट ने अपना काम कर दिया, उसके बाद जो नई थियरी नए तरीके से हम यहाँ पे बात करते हैं पोस्ट पॉजिटिविज्म की। So when what we should carry out, like हम बात किस बारे में कर रहे हैं, तो what we should carry out research in social science and ways are similar to the, कहीं ना कहीं हम बात कर रहे होते हैं कि क्या methods within the natural science. तो हम नेचुरल साइंस से थोड़ा सा अलग चलते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैनेजमेंट, कॉमर्स, ये सब सोशल साइंस में आ जाते हैं। तो दिस इज समथिंग डिफरेंट, या नेचुरल साइंस के जो मेथड्स हैं हम कहीं ना कहीं उनको ही कोशिश करते हैं, बट थोड़ा सा हमें अलग अप्रोच रखना होता है। So The idea is कि दो लोग एक ही सिचुएशन को अलग अलग तरीके से देख सकते हैं। So two people observe the same event but understand it differently based upon their experience and belief. तो जैसे एक पर्टिकुलर सिचुएशन है, सिनेरियो है, एक अगर बच्चा उसको देखेगा तो मे बी उसका ऑब्जर्वेशन अलग होगा, बट अगर कोई एक यंग या कोई अडल्ट या कोई बूढ़ा देख रहा है तो उसका कहीं ना कहीं ऑब्जर्वेशन अलग होगा, डिपेंडिंग अपॉन हर किसी का नॉलेज लेवल अलग अलग है, हर किसी का बिलीफ सिस्टम अलग अलग है, तो हर किसी की ऑब्जर्वेशन भी अलग होने वाली है। That is what post positivism means. तो यहाँ पे हम रिलेटिविटी एंड रियलिटी के बजाय हम क्रिटिकल रियलिटी पे ज़्यादा फोकस करते हैं। So object what we talk about, objectivity can be achieved by using multiple measurements, observations and कहीं ना कहीं हम बात करते हैं यहाँ पे कि triangulating the data to gain a more clear comprehension of what's going on as a general rule. तो आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, मेजरमेंट्स अलग अलग तरीके से कर रहे हो, ऑब्जर्वेशंस अलग अलग तरीके से कर रहे हो, ट्रायंगुलेट करने की कोशिश कर रहे हो डेटा को, मतलब कहीं ना कहीं multiple methods, multiple ways, multiple observations कर रहे हो। जब एक जैसे फॉर एग्जांपल एक पर्टिकुलर चीज़ है, जैसे एक, एक आइडिया है कि आप एक आ, एक ही बात को अगर दस लोगों ने बोला है तो दस, अगर हर कोई एक ही बात को बोल रहा है तो कहीं ना कहीं मान लेते हैं कि वो बात सच है, भले ही कितनी बड़ी झूठ क्यों ना हो। तो अगर हर हर कोई एक ही बात बोल रहा है, हर जगह एक ही चीज़ हो रही है, हर किसी का एक ही आउटकम आ रहा है, तो हम उसको मान लेते हैं कि हाँ, this is a general rule now. Okay, so since the inception of the twenty first century the focus of research shifted from कहीं ना कहीं रियलिटी टू क्रिटिकल रियलिटी। मतलब रियलिटी जैसी है वैसी ही नहीं है, उसको क्रिटिकली देखने की ज़रूरत है। हम एक कहावत है कि see beyond what is visible, कि जो विजिबल है वो ज़रूरी नहीं है कि रियल है, उसमें कहीं ना कहीं आपको एक क्रिटिकल या अप्रोच की ज़रूरत है, आपको एनालाइज करने की ज़रूरत है, आपको हर चीज़ को एक अलग लेंस से देखने की ज़रूरत है। तो physicist like Heisenberg and Niels Bohr की बात कर रहे हैं, जिन्होंने इस चीज़ को ज़्यादा पॉपुलराइज किया है, इस चीज़ को ज़्यादा प्रमोट किया है कि आप एक ही चीज़ को अलग अलग नज़रिए से देखो, आपको अलग अलग चीज़ें नज़र नज़र आएंगी। This approach was called up as a post positivism, which which it describes as a less strict form of positivism. मतलब पॉजिटिविज्म में आप चीज़ें एक तरीके से देख रहे हो कि भाई ऐसा है तो ऐसा ही है, बट पोस्ट पॉजिटिव में जो जैसा है वैसा ज़रूरी नहीं है, आप वैसे देख रहे हो उसको इसलिए आपको वैसा दिख रहा है, आप उसको अलग तरीके से देखोगे तो शायद आपको अलग पिक्चर नजर आए। तो that is the difference between positivism and post positivism. तो post positive approach supports the idea that social scientists and natural scientists share the same goals for research and enjoy similar methods of investigation. यहाँ पे हर कोई अपने अपने तरीके से इन चीज़ें इन्वेस्टिगेट कर सकता है, क्योंकि हर किसी का पर्सपेक्टिव अलग है, हर किसी का ऑब्जर्वेशन, हर किसी का एनालिसिस अलग ही होने वाला है। बट अगर हर अलग अलग तरीके, अलग अलग मेथड्स फॉलो करके भी कोई चीज़ सेम रिजल्ट दे रही है तो that is the general rule, that is what is the idea of research is. It tends to be distinguished from positivism as indicated by whether the attention is on hypothesis verification or on theory mis, uh, मिसरिप्रेजेंटेशन। तो जब आप किसी चीज़ को वेरीफाई करते हो सेम चीज़ एक तरीके से तो पॉजिटिविज्म, बट उसी को आप मिसरिप्रेजेंट करने की कोशिश करते हो अलग अलग परसेप्शन, अलग अलग तरीके, अलग अलग ऑब्जर्वेशन से, that is called as post positivism, right. This is the difference. अब इस पर भी कई बार सवाल आए हैं तो ये भी आप पढ़ के जाइए, positivism and post positivism, this is important, right. Now moving on to the research process की रिसर्च कैसे की जाती है। भाई हमने रिसर्च के बारे में इतना इतना सब पढ़ लिया कि भाई रिसर्च ये होता है, अब हम रिसर्च में ऐसे लिखने के लिए रेडी हैं, बट एक्चुअली करना कैसे है रिसर्च, क्या स्टेप्स होंगे, क्या प्रोसेस होगा, वो जानना ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए। तो let's look at the process of research. Research में ये कुछ प्रोसेस हैं, सेवन स्टेप्स यहाँ पे लिखे हुए हैं। सबसे पहले आप रिसर्च का एरिया सेलेक्ट करते हैं, देन आप research aim, objective and research questions and hypothesis develop करते हो कि आप रिसर्च कहीं ना कहीं एम डेवलप करो, पहले आप ऑब्जेक्टिव बताओ, क्वेश्चंस डेवलप करो एंड देन आप हाइपोथेसिस डेवलप करो। ये चीज़ें आपके डेवलप हो गई तो आप लिटरेचर रिव्यू कंडक्ट करते हो। देन करने के लिए क्या क्या मेथड लगने वाले हैं डेटा कलेक्शन के, वो मेथड्स डिसाइड करो। मेथड्स डिसाइड हो गए तो डेटा कलेक्ट करो, डेटा कलेक्ट हो गया तो एनालिसिस करो, एनालिसिस हो गया तो उस पर आप कहीं ना कहीं इंटरप्रिटेशन करो और उस पर आपका कंक्लूजन दो कि भाई आपने किया क्या है। तो this is the process of research. Simple है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है कि पहले आप एरिया सेलेक्ट करते हो, फिर objective, aims and questions decide करते हो, हाइपोथेसिस बिल्ड करते हो, देन लिटरेचर रिव्यू करते हो और उसके बेसिस पे डेटा कलेक्शन के methods and data collection and collection के बाद एनालिसिस एंड देन उसका इंटरप्रिटेशन एंड कहीं ना कहीं conclusion. This is the process. अब इस प्रोसेस को करते कैसे हैं, इस प्रोसेस को अगर हम ब्रेक डाउन करें तो इसमें आते हैं स्टेप्स। तो हम देखेंगे स्टेप बाय स्टेप क्या क्या स्टेप्स आते हैं। यही प्रोसेस है, process is like general thing, ये हर हर किसी के लिए अप्लाई होगा, बट स्टेप्स अलग अलग होंगे तो आपको स्टेप्स अपने बिल्ड करने पड़ेंगे। तो रिसर्च में क्या क्या स्टेप्स हैं हम यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं। तो these are the different steps followed in research. शुरुआत होती है हमारी कहीं ना कहीं कि भाई पहले आप प्रॉब्लम क्या है बताओ तो सही, किस चीज़ को आप सॉल्व कर रहे हो, डिफाइन करो उस चीज़ को। तो प्रॉब्लम, अपॉर्चुनिटी जो भी है हम पहले उसको डिफाइन करते हैं। देन रिसर्च क्या करना है उसका डिज़ाइन बनाओ कि भाई क्या है, कैसे होने वाला है, क्या क्या चीज़ें होने वाली हैं, कितना टाइम लगेगा। तो आप पूरा पूरा एक डिज़ाइन लिखते हो। डिज़ाइन हो गया तो फिर उसके बाद आपको एक्चुअल डिज़ाइनिंग करनी है किसकी, डेटा कलेक्शन कैसे करोगे। तो डेटा कलेक्शन के लिए हम फॉर्म्स यूज़ करते हैं, गूगल फॉर्म या सर्वे फॉर्म्स या जैसे भी है क्वेश्चन यार कहीं ना कहीं आपको बनाना पड़ेगा। आपने फॉर्म रेडी हो गया, डेटा कलेक्ट करने के मेथड्स रेडी हो गए, बट कलेक्ट किससे करोगे, तो उसके लिए आपको एक सैम्पल स्पेसिफाई करना पड़ेगा। तो स्पेसिफाई करो सैम्पल, सैम्पल हो गया तो भाई डेटा कलेक्ट करो, डेटा कलेक्ट हो गया तो उसको एनालाइज करो, एंड एनालाइज हो गया तो उसके ऊपर रिसर्च लिख दो। <coughs> सॉरी, सो आप डेटा कलेक्ट करने के बाद उसको एनालाइज करो, एनालाइज हो गया तो भैया आपने रिपोर्ट लिखो, आपके प्रेजेंट करो और आपकी फाइंडिंग्स बताओ कि क्या क्या आपने किया है। सिंपल स्टेप्स हैं, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। पहले आप डिफाइन करते हो, डिफाइन आपने कर दिया तो आप एक फ्रेमवर्क डिसाइड करते हो, वो आपके रिसर्च डिज़ाइन में आ जाता है। वो हो गया तो आपको क्या पूछ, क्या डेटा कलेक्ट करना है वो डिसाइड करो, एंड वो डिसाइड हो गया तो किससे कलेक्ट करना है वो डिसाइड करो, वो आपका हो गया तो कलेक्ट करो, कलेक्ट कर लिया तो एनालाइज करो, एनालाइज कर लिया तो भाई उस पर इंटरप्रिटेशन दो, क्या फाइंडिंग्स है, क्या कंक्लूजन है, क्या सजेशन है, बताओ। That is what is called as writing the report. Simple enough, not not so difficult, not so complicated.
नाउ इसी चीज़ को अगर हम एक फ्लो चार्ट से समझने की कोशिश करें, आप राइट साइड में देख सकते हो कि सेम ही स्टेप्स हैं जो ऊपर हमने देखे हुए हैं, बट इसी चीज़ को अगर हम फ्लो चार्ट से समझने की कोशिश करते हैं तो फ्लो चार्ट में बहुत सिंपल तरीके से बताने की कोशिश की गई कि सबसे पहले हम बात करते हैं कि रिसर्च प्रॉब्लम आप डिफाइन करो। एक बार आपने रिसर्च प्रॉब्लम डिफाइन कर दिया तो उसके बाद करते हैं हम review of literature. Review of literature में हम पहले कॉन्सेप्ट्स एंड थियरीज को रिव्यू करते हैं एंड प्रीवियस रिसर्च फाइंडिंग्स क्या क्या हुई हैं उनको दोनों को ही रिव्यू करते हैं। आपने एक बार रिव्यू कर लिया रिसर्च को तो फिर आपका हाइपोथेसिस बिल्ड होगा। हाइपोथेसिस बिल्ड, आप बोलोगे सर हाइपोथेसिस पहले होता है कि बाद में होता है? पहले आपको पढ़ना पड़ेगा ना, तब तक आपने एक प्रॉब्लम डिफाइन कर दिया, अब उस प्रॉब्लम में क्या करना क्या है। तो कुछ लोगों का पहले हो जाता है, कुछ का बाद में होता है, बट जनरली बाद में ही होता है कि आपको पहले चीज़ें पढ़ना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि आपकी जो प्रॉब्लम है क्या पता ऑलरेडी सॉल्व हो चुकी हो। तो इसलिए पहले रिव्यू ऑफ लिटरेचर पहले आ जाता है हमारा। तो पहले आप रिव्यू ऑफ लिटरेचर कर लो, फिर हाइपोथेसिस बिल्ड करो, एंड हाइपोथेसिस आपका बिल्ड हो गया तो फिर आप अपना रिसर्च डिज़ाइन रेडी करो, आप क्या क्या कहाँ से कहाँ से कैसे क्या होने वाला है वो करो। आपका डिज़ाइन हो गया तो डेटा कलेक्शन शुरू करो, डेटा कलेक्ट हो गया तो भाई एनालिसिस करो। एनालिसिस किस किसको करेंगे, तो हमने एफ लिखा हुआ है, एफ का मतलब होता है फीडबैक, मतलब आप वापस जाओ। तो एनालाइज किसका करेंगे, वही जो आपने डेटा कलेक्शन किया हुआ है, तो कलेक्ट किए हुए डेटा का एनालिसिस। एंड एनालिसिस आप किस बेसिस पे करते हो, वो आपका जो डिज़ाइन है उसके बेसिस पे आप करते हो। तो एफ एफ का मतलब होता है फीड फॉरवर्ड। तो हम आप आगे जाओ, जो आपने डिज़ाइन किया है उसी के हिसाब से आप एनालिसिस करो, और जो एनालिसिस हुआ किसका हो रहा है, डेटा का। एनालिसिस एक बार हो गया तो उस पर बनती है interpretation and report. And interpretation and report के लिए क्या लगता है, वही एनालिसिस किया हुआ डेटा। इसलिए हम वापस जा रहे हैं कि फीडबैक जाना है तो आप फीडबैक जा करके ले लो डेटा, उसी डेटा का इंटरप्रिटेशन, और डेटा हो गया तो डेटा का अगेन द सेम थिंग कि आप एनालिसिस से डेटा की तरफ जाओगे या लाइक एनालिसिस से इंटरप्रिटेशन की तरफ जा रहे हो या इंटरप्रिटेशन के लिए डेटा के पास वापस आ रहे हो, तो ये चलने वाला है। एंड इसी चीज़ को हम कनेक्ट करते हैं कि भाई जो आपका इंटरप्रिटेशन हुआ है क्या वो आपके रिसर्च प्रॉब्लम के साथ जो आपने डिफाइन किया था उसके साथ जा रहा है कि नहीं जा रहा है, और जो प्रॉब्लम आपने डिफाइन किया था वो यहाँ पे हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आपके इंटरप्रिटेशन में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो दोनों चीज़ें साइड बाय साइड चलती हैं, इसलिए हमने यहाँ पे एरोज और बाकी चीज़ें लगा रखी हैं। नहीं समझाया तो आप इसी को फॉलो कीजिए, सिंपल है। या फिर राइट साइड में यहाँ पे आप देख सकते हैं एक चार्ट नज़र आ रहा है, तो इसको आप फॉलो कीजिए। आइदर वे दोनों जो है सेम चीज़ बताने की कोशिश कर रहे हैं, डायग्राम फॉर्मेट में बताने की कोशिश की है। समझा तो बहुत अच्छा, नहीं समझाया तो just ignore it and follow this particular path, this particular scenario. ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करते हैं। Formats and signs of referencing of a research report, कि आपने रिपोर्ट लिख दिया उसमें भाई अलग अलग फॉर्मेट्स अलग अलग तरीके से रेफरेंसेस लिखे जाते हैं, तो क्या क्या है वो रेफरेंस लिखने के तरीके, स्टाइल्स, वो हमें देखना पड़ेगा, हमें समझना पड़ेगा। तो सब लाइक चार पांच जो पॉपुलर हैं, कुछ यहाँ पे नाम दे रखे हैं, तो एम एल ए बहुत पॉपुलर है, ए पी ए पॉपुलर है, Chicago, I triple E and C S E. अभी अलग अलग स्टाइल्स हैं रेफरेंस लिखने की, और अलग अलग स्टाइल अलग अलग डोमेन्स के अलग अलग एरियाज के हैं। तो एम एल ए की बात करें तो एम एल ए जो है English literature, foreign language, communication and religious studies में फॉलो की जाती है। अब हमारे लिए जो सोशल साइंसेज हैं उसमें ए पी ए फॉलो होता है, तो psychology, education, business, economics, nursing, linguistic science studies, यहाँ पे आपका ए पी ए आ जाता है। तो हमारा जो है बिजनेस में आ जाता है कॉमर्स एंड मैनेजमेंट। तो ये कहीं ना कहीं ए पी ए स्टाइल ही हम फॉलो करते हैं। शिकागो स्टाइल फॉलो की जाती है history, art, art history, fine arts, anthropology and philosophy के लोग शिकागो फॉलो करते हैं। आई ट्रिपल ई फॉलो होती है engineering, computer science and information science में, एंड जो प्योर साइंसेस हैं उनकी तरफ सी एस सी चलता है, सी एस सी स्टाइल जैसे बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जियोलॉजी। तो ये कहीं ना कहीं सी सी एस सी स्टाइल चलने वाला है। अब ये सब चीज़ें डिपेंड करता है कि भाई आपका इंस्ट्रक्टर, आपका गाइड क्या बोल रहा है। तो जब आप एक्चुअल रिसर्च कर रहे होते हो तो उस हिसाब से चीज़ें चलेंगी, बट ये अब गाइड भी कुछ अपने मन, मन से तो नहीं बोलेगा, वो इन, इसी नॉर्म को, इसी क्राइटेरिया को फॉलो करते हुए बोलेगा, राइट। तो these are different styles. Now जो दो सबसे पॉपुलर है वो है एम एल ए और ए पी ए। दोनों में क्या फ़र्क है एम एल ए और ए पी ए में? अभी दो दो टेबल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, बट दोनों सेम चीज़ कहने की कोशिश कर रहे हैं। अगर राइट वाले टेबल से हम शुरू करते हैं तो what is the topic of your research, उस पर डिपेंड करेगा कि भाई कौन सा स्टाइल यूज़ करना है, कौन सा नहीं यूज़ करना है। आप डिपेंड करेगा अगर आपका नेचुरल साइंस या फिजिकल एंड सोशल साइंस है, नेचुरल है तो यहाँ पे ए पी ए आ जाता है, एंड अगर आप humanities and history and literature and arts की तरफ जा रहे हो तो एम एल ए आ जाएगा। इन टेक्स्ट साइटेशन कैसे लिखते हैं हम? यहाँ पे ऑथर नेम, ऑथर का last name, year and page number लिख करके छोड़ देते हैं ए पी ए में, बट एम एल ए में ऐसा नहीं है, ऑथर का लास्ट नेम एंड सिर्फ पेज नंबर लिखा जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल किसी का नाम आ, क्या कौन सा नाम है, ऑथर का नाम लिखो, आप ईयर लिखो और फिर पेज नंबर लिखो। यहाँ पे हम ईयर मेंशन ही नहीं कर रहे हैं। साइटेशंस कैसे दे रहे हैं? यहाँ पे हम ऑथर्स का लास्ट नेम, उसका initial and title in what we can reference centre and no period after U R L. तो इस तरीके से हम लिखते हैं कि भाई पहले हम ऑथर का लास्ट नेम, फिर उसका फर्स्ट नेम का इनिशियल, ईयर, टाइटल का पेज एंड then अगर कोई पेज नंबर होगा तो वो लिखेंगे। बट यहाँ पे चीज़ें थोड़ा सा अलग हो जाते हैं कि यहाँ पे हम पहले जो है ऑथर्स का लास्ट नेम लिख देते हैं, फिर फर्स्ट नेम लिखते हैं। यहाँ पे हम फर्स्ट नेम लिखते ही नहीं है, सिर्फ फर्स्ट नेम का इनिशियल आता है, बट यहाँ पे फर्स्ट नेम भी लिखा जा रहा है। फर्स्ट नेम के बाद आप एक्चुअली टाइटल लिखते हो और लास्ट में आप पेज नंबर लाइक आप पेज नंबर लिखते हो। यहाँ पे हम पेज नंबर पहले लिख देते हैं, तो that is a difference. Formatting के कुछ अलग अलग रूल्स हैं। यहाँ पे द वर्ड रेफरेंस यूज़ किया जाता है, यहाँ पे वर्क वर्क साइटेड ऐसा वर्ड यूज़ किया जाता है, तो ये वर्ड्स का फ़र्क है। टाइटल पेजेस रिक्वायर्ड है, यहाँ पे रिक्वायर्ड है ही नहीं, ज़रूरी नहीं है। पेज नंबर यहाँ पे ऑप्शनल है during head with title in all caps, और यहाँ पे last name and page number ज़रूरी है। यहाँ पे ए पी ए में ऐसा होता है कि एक डिफाइंड फॉर्मेट है हेडिंग्स एंड सब हेडिंग्स का, एम एल ए में कोई फॉर्मेट ही नहीं है। ब्लॉक कोट्स के लिए हम फोर्टी वर्ड्स या मोर यूज के लिए यूज़ करते हैं, यहाँ पे सिर्फ चार चार से भी ज़्यादा हो गया तो आप ब्लॉक कोट्स यूज़ कर सकते हो। तो that is the difference. Same चीज़ आप यहाँ पे देखने की कोशिश करो तो यहाँ पर भी वही चीज़ है कि टेक्स्ट साइटेशन का एग्जाम्पल दिया हुआ है कि जैसे नाम और यहाँ पे हमने नाम यूज़ किया, ईयर यूज़ किया, पेज नंबर यूज़ किया। यहाँ पे सिर्फ नाम और पेज नंबर यूज़ किया है, ईयर यूज़ किया ही नहीं है। रेफरेंस के लिए हम रेफरेंस इज द वर्ड, यहाँ पे वर्क साइटेड। ऑथर का नेम हम यहाँ पे लास्ट नेम और फर्स्ट नेम का इनिशियल लिखते हैं, बट यहाँ पे पूरा लिखा जा रहा है, लास्ट नेम और फर्स्ट नेम दोनों लिखे जा रहे हैं। अगर हम कैपिटलाइजेशन ऑफ सोर्स टाइटल की बात करें तो यहाँ पे आप कहीं ना कहीं आ, आप देखो ध्यान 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 से देखो कि आप हर वर्ड को कैपिटलाइज नहीं कर रहे हो, यहाँ पे आपका कहीं ना कहीं फर्स्ट लेटर कैपिटलाइज हो रहा है और यहाँ पे लाइक जहाँ पे नया सेंटेंस नया फ्रेज शुरू हो रहा है वहाँ पे टाइटल फर्स्ट वर्ड कैपिटलाइज हो रहा है, बट यहाँ पे हर वर्ड कैपिटलाइज है, तो ये एक डिफरेंस आ जाता है। टाइटल पेज में कोई टाइटल पेज की ज़रूरत, लाइक टाइटल पेज यहाँ पे ज़रूरी है और यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं है। तो this is this is the difference between M L A and A P A, दो सबसे पॉपुलर हैं। अब आप ये ये चीज़ें अवेलेबल है बट आपको पता होना चाहिए, थोड़े बहुत डिफरेंसेस कई बार पूछ लेता है। तो ये भी कुछ इन्फॉर्मेशन है M L A and A P A के कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे दे रखे हैं। This is something not as such mandatory और not something as such कि आपको पता ही होना चाहिए। ए पी ए में हम लाइक इस तरीके से नाम लिखते हैं कि लास्ट नेम एंड ईयर लिख दिया हमने। एम एल ए में नहीं, ऐसे नहीं चलता, आप दोनों चीज़ें लिखते हो कि आप लास्ट नेम फर्स्ट नेम दोनों लिख रहे होते हो। हार्वर्ड में भी अगेन सिमिलर स्टाइल है। शिकागो में थोड़ा सा अलग हो जा रहा है कि आप यहाँ पे लोकेशन भी लिख दे रहे हो, तो ये थोड़ा सा स्टाइल्स का डिफरेंस है, स्टाइल्स का फ़र्क है। तो अगर आप पूरा साइटेशन है तो एम एल ए में ऐसा लिखा जाएगा, ए पी ए में ऐसा लिखा जाएगा, शिकागो में ऐसा लिखा जाएगा। फॉर अभी फिलहाल के लिए आपको सिर्फ एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ये देखना समझना तो ज़रूरी है, अदरवाइज आज की डेट में सॉफ्टवेयर है, आपको करने की ज़रूरत नहीं है। आप जैसे किसी चीज़ का रेफरेंस लिख रहे हो तो आप वहाँ पे बस बता दो कि किस कौन ऑथर है, क्या है पेज का टाइटल, क्या है जर्नल का टाइटल, कब पब्लिश हुआ, क्या पेज नंबर है, आप उसको डाल दो। और एट दी एंड आप बोलो कौन चूज़ कर लो कौन से स्टाइल में रेफरेंस चाहिए आपको। आप ए पी ए चूज़ करोगे ए पी ए स्टाइल में आ जाएगा, एम एल ए चूज़ करोगे तो एम एल ए स्टाइल में आ जाएगा। तो डिपेंडिंग अपॉन क्या स्टाइल आप चूज़ करते हो करते हो सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली बता देते हैं। तो इतना सब डिटेल में हमें जानने की जरूरत नहीं है, बस हाँ पता होना चाहिए, लिखने की जरूरत नहीं है, बस पता होना चाहिए कि कैसे क्या है, डिफरेंस पता होना चाहिए, क्योंकि एट द एंड एग्जाम लिखना है तो एग्जाम पे सवाल आते हैं, तो तैयारी उस हिसाब से रखनी पड़ेगी, राइट। अगेन सेम चीज़ है, रेफरेंस स्टाइल में डिफरेंस बताने की कोशिश की हमने, M L A, A P A and Chicago के बीच का क्या क्या डिफरेंस है तीनों स्टाइल्स में। तो अगर हम लाइक और, और डिटेल में मार्जिन की बात करें तो यहाँ पे बोल एम एल ए बोल रहा है exactly one inch on top bottom and side ऐसा बोला है, जबकि ए पी ए एंड शिकागो बोल रहा है एटलीस्ट वन इंच, मतलब वन इंच कम से कम, मैक्सिमम कोई नहीं है, कितना भी आप रख सकते हो बट वन इंच तो होना ही चाहिए। यहाँ पे बोल रहा है कि नहीं एग्जैक्टली वन इंच ही चाहिए, उससे कम ज़्यादा नहीं कर सकते आप। आप यहाँ पे अलाइनमेंट की बात करते हैं तो लेफ्ट अलाइनमेंट तीनों ही बोल रहे हैं कि लेफ्ट में अलाइनमेंट होना चाहिए। अगर हम स्पेसिंग की बात करें तो यहाँ पे डबल स्पेसिंग फॉर एवरीथिंग बोल रहा है, हेडिंग, टेक्स्ट, वर्क साइटेड, हर जगह डबल स्पेसिंग रखो। यहाँ पे क्या बोल रहा है, double spacing for everything except special items like equations, tables. अगर आप कुछ अलग डाल रहे हो तो वहाँ पे डबल स्पेसिंग नहीं चलेगी। और यहाँ पे शिकागो भी बोल रहा है कि डबल स्पेसिंग फॉर एवरीथिंग, कुछ भी डाल दो कुछ फर्क नहीं पड़ता है। टाइटल पेज के बारे में एम एल ए के लिए ज़रूरत ही नहीं है, ए पी ए में ज़रूरी है, एंड शिकागो में भी बोल रहा है कि हाँ it should include that the paper's full title, तो वो ज़रूरी है। पेज नंबर्स यहाँ पे बोल रहा है कि put them one half an inch below the top of the page in the upper right corner. जहाँ यहाँ पे कोई ऐसा हाफ इंच या लेफ्ट राइट ऐसा नहीं बोल रहा है, put them in the upper right corner, create a running head no more than fifty characters long. तो ये ए पी ए का कहना है। एम एल ए भी सिंपल सा बोल रहा है कि भैया राइट कॉर्नर में डाल दो एंड अरबिक नंबर्स का यूज़ करो। तो ये भी थोड़ा सा चीज़ें अलग हैं कि शिकागो बोल रहा है अरबिक नंबर्स चाहिए, right upper right corner, upper right corner ये बोल रहा है फिफ्टी कैरेक्टर से बड़ा नहीं हो सकता। ये बोल रहा है कि एग्जैक्ट लोकेशन भी बता रहा है कि put them one half inch below the top of the page, मतलब ऊपर से हाफ इंच छोड़ के होना चाहिए पेज नंबर्स।
इन नाउ इंडेंटेशन की बात करें तो इंडेंट कितना होना चाहिए, तो indent the first lines of paragraphs one half inch five spaces, मतलब बता रहा है ऑलरेडी एमएलए में। एपीए बोल रहा है कि the first lines of paragraphs and all lines of indented question should be indented one half inch. यहाँ पे भी सेम चीज़ रिपीट हो रही है, तो सारे पैराग्राफ एंड सारी चीज़ें वन हाफ इंच ही कर सकते हो आप इंडेंट। लिस्ट ऑफ रेफरेंसेस की बात करें तो यहाँ पे वर्क साइटेड यूज़ किया जाता है, यहाँ पे वर्ड रेफरेंसेस यूज़ किया जाता है और यहाँ पे वर्ड बिब्लियोग्राफी यूज़ कर रहा है। तो आप अगली बार आप रेफरेंसेस लिखोगे और वहाँ पे आप बिब्लियोग्राफी यूज़ कर रहे हो तो आप याद रखना कि आप शिकागो स्टाइल फॉलो कर रहे हो, एपीए स्टाइल के हिसाब से वहाँ पे वर्ड रेफरेंसेस आना चाहिए। तो कोई अलग अलग स्टाइल में अलग अलग नाम है रेफरेंसेस के टाइटल के लिए, right. Now moving on to something called as application of ICT tools in research. क्या ये ज़रूरी है क्या? एक बार सोचिए ज़रा क्या सवाल पूछा और क्या सच में ये ज़रूरी है सोचना बताना। आपने अगर सोचा है तो आप खुद से पूछिए इस सवाल का जवाब कि क्या आज की डेट में रिसर्च कर सकते हैं क्या हम बिना हम आईसीटी टूल्स के, बिना इंटरनेट के, बिना कंप्यूटर के, बिना लैपटॉप के? नहीं कर सकते। हमें कहीं ना कहीं आईसीटी टूल्स की ज़रूरत है, उसके बगैर रिसर्च होने ही नहीं वाली। तो कहाँ कहाँ अप्लाई होंगे, हर फील्ड में, हर डोमेन में। तो एक एक करके हम समझने की कोशिश करते हैं कि कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे एप्लीकेशन ऑफ आईसीटी टूल्स होने वाला है, right. So I T ICT tools are mainly mainly used by researcher for ability to कहीं ना कहीं नॉलेज बढ़ाने के लिए, to ease the knowledge, to gather the information and to enhance resource development. हमें हर चीज़, हर जगह हर चीज़ में लगने वाला है। जैसे फॉर एग्जांपल आप रिसर्च कर रहे हो तो आप कहाँ रिसर्च करोगे? आज की डेट में पब्लिकेशन, आप बुक लेकर के जर्नल मैगजीन ढूंढने का ज़माना चला गया, सारी चीज़ें अभी ऑनलाइन है, तो आप अपने कंप्यूटर से लैपटॉप से ही करोगे, राइट। तो आईसीटी टूल्स के बगैर वो चीज़ नहीं होने वाली है। तो कहाँ कहाँ पे क्या क्या आईसीटी टूल्स लगते हैं, तो digital tools help the researcher in following ways. किन किन वेज में, किन किन तरीकों से रिसर्चर की हेल्प होती है रिसर्च करने में। To identify research articles and appropriate information source through searching various online tools. तो कहीं ना कहीं क्या रिसर्च आर्टिकल्स हैं, क्या अप्रोप्रिएट इन्फॉर्मेशन है वो ढूंढने में, आइडेंटिफाई करने में। Literature survey and critically analyse known information for further reading, yes. Data collection process में of course data analysis tools both, चाहे क्वालिटेटिव हो क्वान्टिटेटिव हो, लगने वाला है। रेफरेंसिंग के लिए एंड रिपोर्ट राइटिंग के लिए। भाई रिपोर्ट आप हाथ से तो नहीं लिखोगे ना, कंप्यूटर में ही लिखने वाले हो, वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, डॉक्स, जहाँ कहीं पर भी लिखो, बट एट द एंड लगने वाला है। तो हर जगह पे इन हर चीज़ पे लगने वाला है। अब I don't think I need to explain anything on this, ये चीज़ें आपको ऑलरेडी पता है, तो ज़्यादा जो चीज़ें पता है उनमें हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे कि आईसीटी टूल्स में क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं। तो भैया हम सर्च इंजन की बात कर रहे हैं कि सर्च इंजन तो डेफिनेटली आने वाले हैं। देन उसके अलावा क्या आता है, आपके Connect and communicate with experts and researchers, किसी से बात करना है तो ऑनलाइन मीटिंग कर लो, फ़ोन कॉल कर लो, सिंपल। डिजिटल लाइब्रेरी फ्री में अवेलेबल है तो फ्री डिजिटल लाइब्रेरी का आप इस्तेमाल करो। डेटा एनालिसिस के लिए सॉफ्टवेयर टूल्स लगने वाले हैं। रेफरेंसिंग के लिए आपको ई जर्नल्स और सारी चीज़ देखना पड़ेगा। रेफरेंसिंग के लिए सॉफ्टवेयर टूल्स आप यूज़ करोगे। रिपोर्ट लिखने के लिए अगेन रखने वाले। तो ये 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 वो फील्ड है जहाँ पे आईसीटी टूल्स लगते हैं। ये ये तरीके हैं इन जगहों पे और ये एक्चुअली सच में ज़रूरी है। तो ये दोनों का मतलब एक्चुअली सेम ही है, बट थोड़ा सा हमने समझाने की अलग तरीके से कोशिश कर रखा है यहाँ पे, राइट। नाउ किन किन चीज़ों पे एप्लीकेशन ऑफ आईसीटी टूल्स है, तो एक है आपका एक्चुअल डेटा एनालिसिस, फिर जो एक्चुअल रिसर्च है वो तो आपका डेटा एनालिसिस ही है, राइट। बाकी की चीज़ें या तो प्री डेटा एनालिसिस है या पोस्ट डेटा एनालिसिस। तो दोनों की बात करते हैं हम, लाइक तीनों की बात करते हैं कि pre data analysis, pre analysis, actual analysis and analysis के बाद की बातें हैं। तो तीनों में हम बात करते हैं आईसीटी टूल्स की। तो सबसे पहले शुरुआत होती है application of ICT in pre data analysis. तो प्री डेटा एनालिसिस में हम करते हैं तीन चीज़ें, कौन कौन सी? सबसे पहला लिटरेचर रिव्यू, दूसरा लिटरेचर ट्रैकिंग और तीसरा डेटा कलेक्शन। तो भाई लिटरेचर रिव्यू के कैसे करोगे, उसके लिए क्या क्या टूल्स हैं, लिटरेचर ट्रैकिंग के लिए क्या क्या टूल्स हैं और डेटा कलेक्शन के लिए क्या क्या टूल्स हैं, तीनों देखते हैं हम वन बाय वन। तो सबसे पहले लिटरेचर सर्च के लिए क्या टूल्स, क्या सॉफ्टवेयर, क्या वेबसाइट्स अवेलेबल हैं, तो that you can see over here on the left कि हम यूज़ करते हैं। लेकिन इनके सिर्फ नाम याद रखना है, ज़्यादा कुछ ज़रूरी नहीं है कि रिसर्च करने के लिए, like what we say literature review करने के लिए हम गूगल स्कॉलर यूज़ कर सकते हैं, रिसर्च गेट यूज़ कर सकते हो आप, अकेडमिया यूज़ कर सकते हो, सेमेंटिक स्कॉलर यूज़ कर सकते हो आप, सिंस सिनैप्स यूज़ कर सकते हो आप, एरिक यूज़ कर सकते हो आप, पबमेड यूज़ कर सकते हो आप, डॉज यूज़ कर सकते हो आप, लेंस यूज़ कर सकते हो आप, वेब ऑफ नॉलेज यूज़ कर सकते हो। तो ये सारी वेबसाइट हैं, ये पोर्टल्स हैं, ये फोरम्स हैं जहाँ पे आप लिटरेचर सर्च कर सकते हो। नाउ लिटरेचर सर्च करने के लिए क्या क्या डेटाबेस, क्या क्या आर्टिकल्स कहाँ कहाँ से मिल सकती हैं चीज़ें आपको, तो these are some of the famous database जहाँ पे आर्टिकल स्टोर करके लोग रखते हैं। तो आप ए एम एस में जा सकते हो, आप यहाँ पे कहीं ना कहीं एनुअल रिवाइसेस में जा सकते हो, आप ए बी एस सी ओ में जा सकते हो, आप एल आप एल्सेवियर में जा सकते हो, आप Indian citation index, Indian journals, J S T O R, आप सिक इन्फो में जा सकते हो, आप स्प्रिंगर लिंक में जा सकते हो, आप प्रो क्वेस्ट में जा सकते हो, आप अकेडमिक सर्च प्रीमियर में जा सकते हो, आप टीचर रेफरेंस सेंटर में जा सकते हो, आप पब सेक में जा सकते हो, अगेन रिसर्च गेट में जा सकते हो। देन अगर हम बात करें स्कोपस में आप जा सकते हो कि यहाँ पे सारा डेटाबेस आपको मिल जाएगा। आप एरिक में जा सकते हो, आप पबमेड में जा सकते हो, आप I triple E explore, science direct, DOAJ, Google scholar, J gate, ORCID, PEPRITY, आप यहाँ पे Publons, then Springer Link, then web of science, ये सारे जो है डेटाबेस है जहाँ पे आपको चीज़ें मिल जाएंगी। आप सबसे पॉपुलर, इसमें बहुत सारे नाम है, सब मैंने आपको बता दिए जो जो मिले, बट सबसे पॉपुलर आप Google Scholar, research gate, Scopus, then what we से इंडिया का यूजीसी केयर लिस्ट जर्नल्स, तो वहाँ पे आप चीज़ें जा देख सकते हो। Web of science, Springer link, ये बहुत पॉपुलर हैं। तो जो पॉपुलर हैं उनमें आप जाके डेफिनेटली कर सकते हो। तो फेमस डेटाबेसेस हैं। अब आपने डेटाबेस में तो आपको आर्टिकल्स मिलेंगे, राइट, रिसर्च आर्टिकल्स मिलेंगे, बट अगर आपको थीसिस एंड डेजर्टेशन चाहिए तो उसका डेटाबेस कहाँ मिलेगा? तो थीसिस एंड डेजर्टेशन का डेटाबेस यहाँ पे है कुछ आपके सामने, तो आप पीक्यूडीटी ओपन में जा सकते हो, M I T M I T thesis से डाउनलोड कर सकते हो, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरीज में जा सकते हो, आप यू कोलोराडो लाइब्रेरीज में जा सकते हो, आप फास्ट थीसिस में जा सकते हो, यहाँ पे आप एबेस्को open, A B S C open में जा सकते हो, आप यहाँ पे इथोजी थीसिस है, then U N S W library है, ओपन एक्सेस थीसिस है, और इंडिया की हमारी जो रिजर्वायर ऑफ इंडियन थीसिस है जिसको हम शोध गंगा बोलते हैं, तो शोध गंगा में आप जा सकते हो। यहाँ पे आपको थीसिस एंड डेजर्टेशन मिल जाएंगे जिनको आप पढ़ सकते हो, जिन पे आप लिटरेचर सर्च कर सकते हो, जिन पे आप चीज़ें पढ़ सकते हो। उसके बाद लिटरेचर ट्रैकिंग कैसे करोगे आप? तो लिटरेचर ट्रैकिंग करने के लिए हमारे पास कुछ सॉफ्टवेयर नजर आ रहे हैं, जैसे आप मेंडली यूज़ कर सकते हो, आप यहाँ पे ज़ोटेरो यूज़ कर सकते हो, आप एंड नोट यूज़ कर सकते हो, आप easy bit use easy bib use कर सकते हो। तो ये हमारे कहीं ना कहीं ट्रैकिंग के लिए कि भाई आपने क्या पढ़ा उसका ट्रैक कैसे रखना है, किस ट्रैक में पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तो दैट इज़ लिटरेचर ट्रैकिंग। तो रिव्यू के बाद हम ट्रैकिंग और रिव्यू ट्रैकिंग दोनों साइड बाय साइड चलती हैं जनरली। तो ट्रैकिंग के लिए आप इन सॉफ्टवेयर के लिए इट्स लाइक आप नोट, जैसे एंड नोट पे आप नोट बनाते हुए चल रहे हो, आप जोटेरो में चीज़ें लिखते चले चल रहे हो, आप एक क्या क्या आपने पढ़ा उनका एक बंच बनाते हुए ट्रैक करते किया, क्योंकि आपको एट द एंड रेफरेंस देना है, सारी चीज़ें करना है, तो उसके लिए you need a track की क्या क्या चीज़ें आपने सर्च किया है लिटरेचर में, right. So that is there. Now उसके बाद हम बात करते हैं डेटा कलेक्शन की। तो डेटा कलेक्शन के लिए भी कई सारे टूल्स हैं। बेसिकली आप गूगल फॉर्म्स यूज़ कर सकते हो, Microsoft form, survey form, Zoho forms, Typeform, Cognito forms, like जैसे आपको अच्छा लगे, जो आपको अच्छा लगे, डिपेंडिंग अपॉन आपके, जैसे गूगल फॉर्म्स और माइक्रोसॉफ्ट फॉर्म्स बहुत पॉपुलर हैं, बट आपको लग रहा है नहीं है मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, कुछ और यूज़ करूँगा, तो आप कुछ और भी यूज़ कर सकते हो। But these are again data collection के टूल्स। नाउ ये हो गया pre data analysis. Now we talk about date actual data analysis. तो एक्चुअल डेटा एनालिसिस के लिए क्या क्या टूल्स हमारे पास अवेलेबल हैं, तो पहले तो हमें समझना पड़ेगा कि दो टाइप का एनालिसिस हम करते हैं, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव। तो अगर हम क्वांटिटेटिव एनालिसिस की बात करें तो हमारे पास ऑनलाइन वेब है, फेस टू फेस है, फ़ोन पे कर सकते हैं हम, लाइक डेटा कलेक्शन कहीं ना कहीं हम करने की बात कर रहे हैं, कैसे आप कलेक्ट करोगे, तो आप ऑनलाइन कर सकते हो, फेस टू फेस कर सकते हो, फ़ोन पे कर सकते हो, मेल पे कर सकते हो आप, या फिर कहीं ना कहीं एक लोकेशन में जाके इंटरसेप्ट कर सकते हो। तो डिपेंड करता है कि जैसे किसका कलेक्ट करना है उसके ऊपर। एंड एक क्वालिटेटिव एनालिसिस के लिए आप online forums, online communities, web surveys, आप ग्रुप्स में जा सकते हो, आप डेप्थ इंटरव्यूज़ ले सकते हो, और आप, आप दोनों का हाइब्रिड भी यूज़ कर सकते हो। हाइब्रिड मतलब आप क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव दोनों को साइड बाय साइड यूज़ कर सकते हो। तो दैट इज़ कि ये क्या कर, कैसे करना है वो डिसाइड करो, उस हिसाब से आपको टूल्स मिलेंगे। तो टूल्स तो बहुत सारे हैं, कैसे करना है कैसे करना है तो आप क्वांटिटेटिव या क्वालिटेटिव दोनों का यूज़ कर करके एनालिसिस कैसे करोगे उस पर डिपेंड करेगा, कैसे आपने कलेक्ट किया उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप एनालिसिस कैसे करोगे। तो एक बार कलेक्ट कर लिया आपने, कलेक्ट करने के लिए हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं, यहाँ पे हमने देखा लाइक फॉर्म्स हैं बहुत सारे, बट अगेन डिपेंड करेगा कि आप सर्वे कर रहे हो तो ही फॉर्म्स यूज़ होंगे, फ़ोन पे कर रहे हो तो फ़ोन पे ही लेना पड़ेगा, आप इंटरव्यू ले रहे हो तो भाई इंटरव्यू इन डेप्थ होगा, क्वेश्चन पूछोगे क्वेश्चन के आपको आंसर नोट डाउन करने पड़ेंगे, रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा। तो वो सारी चीज़ें अलग अलग तरीके से काम करती हैं डिपेंडिंग अपॉन आप करना क्या चाहते हो या कर क्या रहे हो, राइट। नाउ क्या क्या टूल्स हैं, क्या क्या सॉफ्टवेयर हैं हमारे पास, तो एस पी एस एस सबसे पॉपुलर है, देन आर है, मैटलैब है, सैस है, ग्राफ पैड है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है। तो भाई सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर, सबसे ज़्यादा पॉपुलर तो S P S S and R है, बट सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, क्योंकि सबके सॉफ्टवेयर में, सबके कंप्यूटर में है और सबको यूज़ करने आता है। बाकी के आपको सीखने पड़ेंगे सॉफ्टवेयर। तो डिपेंडिंग अपॉन आप कर क्या रहे हो उस पर डिपेंड करेगा कि आपका लाइक इसके लिए आपको पहले स्टैटिस्टिकल एनालिसिस समझना पड़ेगा कि करना क्या है एग्जैक्टली, उसके हिसाब से आपका टूल्स एंड सॉफ्टवेयर्स लगेंगे। तो इसके अलावा भी कुछ सॉफ्टवेयर्स हैं लाइक जो फ्री वाले स्टैटिस्टिक्स है, अभी इनको कोई यूज़ करता है कि नहीं पता नहीं, जहाँ तक मुझे पता है लोग यूज़ नहीं करते, मैंने जब तक ऑब्जर्व किया है लोग S P S S, R और एक्सेल ये तीन सॉफ्टवेयर में लोगों का काम चल जाता है। बट हाँ बहुत सारे हैं कि जैसे आप जे एस पी आपको मिल जाएगा, आपको यहाँ पे जमोई है, ओपन स्टैट है, देन यहाँ पे साई स्टैट है, सोफा है, पी एस पी पी भी है, देन स्टेटेक्स है, माइक्रोसेरिस है, यहाँ पे आपका न्यूमेरिक है, यहाँ पे आपका टेनाग्रा है, यहाँ पे आपका ए एम स्टैटिस्टिकल सॉफ्टवेयर है। तो ये कुछ फ्री सॉफ्टवेयर्स हैं, अब ये जैसे जस्ट फॉर रेफरेंस दे रखे हैं, आपको जानना है इसलिए, बट अदरवाइज जो यूज़ किए जाने वाले हैं वो S P S S R हैं। बट एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जैसे figure the odd one out, तो भाई ये सबसे पॉपुलर हैं, ये भी सॉफ्टवेयर्स हैं। तो डिपेंडिंग अपॉन कौन कौन सा सॉफ्टवेयर है, ये एनालिसिस के सॉफ्टवेयर हैं, स्टैटिस्टिकल सॉफ्टवेयर हैं, कुछ आ, कुछ कलेक्शन के टूल्स हैं, कुछ literature review, literature search and literature tracking के टूल्स हैं। तो डिपेंडिंग अपॉन अलग अलग तरीके, अलग अलग चीज़ें अलग अलग तरीके से काम करती हैं, right. Now qualitative data analysis के लिए हम यूज़ कर सकते हैं like N V V O, then Atlas है, देन यहाँ पे आपका मैक्स क्यू डी ए है, देन ट्रांसना है। तो डिपेंडिंग अपॉन कैसे कर रहे हो, लाइक कैट, कैट बहुत पॉपुलर तरीका है जिसको हम कोडिंग एनालिसिस टूल किट बोलते हैं, वेल क्यू डी ए नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे ये क्वालिटेटिव एनालिसिस के थोड़ा सा अलग तरीके से काम करते हैं डिपेंडिंग अपॉन की डेटा क्या है, क्योंकि क्वालिटेटिव एनालिसिस बहुत सब्जेक्टिव, बहुत सिचुएशनल है। तो जब चीज़ें सिचुएशनल है, चीज़ें सब्जेक्टिव है, तो आपका टूल्स भी सब्जेक्टिव है, उस हिसाब से काम करेंगे, राइट। नाउ आपने एनालिसिस कर लिया, उसके बाद क्या, तो this is called as application of ICT in post data analysis. तो यहाँ पे आपका रिपोर्ट राइटिंग एंड इंटरप्रिटेशन आएगा मेनली। तो ये तो और भी आसान है कि भाई आप रेफरेंसिंग के लिए, बिब्लियोग्राफी के लिए आप एंड नोट यूज़ कर सकते हो, आप जोटेरो यूज़ कर सकते हो, आप मेंडली यूज़ कर सकते हो, बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट वर्ड भी यूज़ कर सकते हो डिपेंडिंग अपॉन अगर आपने ट्रैकिंग रखा हुआ है, जैसे लिटरेचर ट्रैकिंग के लिए आपने जोटेरो यूज़ किया हुआ है तो ऑटोमेटिकली जोटेरो आपको रेफरेंस बना करके दे देगा, रेफरेंस लिस्ट मेंटेन करेगा। तो डिपेंडिंग अपॉन आपने यूज़ क्या किया है वही आपको रेफरेंस लिस्ट दे देगा। ये सारे तीनों ही सॉफ्टवेयर ट्रैकिंग में भी थे अगर आपको याद हो तो, वही तीन सॉफ्टवेयर यहाँ पे कंटिन्यू होते हुए नजर आ रहे हैं, राइट।
Article and thesis discussion करने के लिए दो पॉपुलर वेबसाइट्स हैं, अकेडमिया एंड रिसर्च गेट। आप जा करके एक्चुअली डिस्कशन कर सकते हो, अपने आर्टिकल शेयर कर सकते हो, थीसिस शेयर कर सकते हो, लोगों के थीसिस एंड आर्टिकल रीड कर सकते हो। तो free of cost available research gate and academia दोनों ही वेबसाइट में। तो this is again something actually good that researcher can go and figure out. तो ये थोड़े से लाइक ऐसे क्वेश्चन आए नहीं है अभी तक, but maybe if there is there is something that comes, तो ये वो फोरम्स हैं, ये वो प्लेटफॉर्म्स हैं। प्लैगरिज्म डिटेक्शन के लिए कुछ टूल्स लगते हैं, जैसे प्लैगरिज्म, प्लैगरिज्म का मतलब होता है कि भाई किसी का आपने कंटेंट कॉपी तो नहीं किया, तो अगर किया है तो कितना किया है, तो चेक करने के लिए ग्रामरली में आप चेक कर सकते हो, आर्टिकल चेकर में कर सकते हो, टर्निटिन सबसे पॉपुलर सॉफ्टवेयर है, डुप्ली चेकर में आप चेक कर सकते हो। तो ये सॉफ्टवेयर प्लैगरिज्म चेक डिटेक्ट करने के, प्लैगरिज्म चेक करने के सॉफ्टवेयर हैं, टूल्स हैं। नाउ सबसे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है दैट इज रिसर्च एथिक्स। अब रिसर्च एथिक्स की बात करें तो you guys can see the name कि this is not my PPT. अभी ये पीपीटी कहीं ना कहीं आ, किसी और की पीपीटी है, but still if I am liking it तो thank you to Yagu sir जिनकी ये पीपीटी है स्लाइड शेयर में मिली है, एंड आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी आपको, आप चेक कर सकते हो। But this is something called as कि आपको कहीं ना कहीं एथिकल कंसिडरेशन देना पड़ेगा कि अगर मेरा काम नहीं है, आप किसी और का काम यूज़ कर रहे हो तो भाई क्रेडिट देना ज़रूरी है। तो that is what I am trying to do. Topic भी रिसर्च एथिक्स का कर पढ़ रहे हैं, राइट। सो रिसर्च एथिक्स पे एक अच्छी पीपीटी मिल गई, तो thank you to the sir and thank you to the slide share team जिससे हमको ये पीपीटी मिल गई, and this is how it goes on. तो एथिक्स मतलब क्या, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब आप एक्चुअल क्वांटिटेटिव एनालिसिस कर रहे हो तो वहाँ पे डेटा कई बार चोरी होता है, एनालिसिस के तरीके चोरी हो सकते हैं। तो नंबर्स की बात है भाई, नंबर्स को मैनिपुलेट करना बहुत सारी चीज़ें हैं, तो वहाँ पे एथिक्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो data that are analysed are in the form of numbers, तो वो उस उस टाइम पे एथिक्स इंपॉर्टेंट है। क्वालिटी, भाई क्वालिटी मेंटेन हो रही कि नहीं हो रही, क्वालिटी इज़ वेरी सब्जेक्टिव, तो आप हाई स्टैंडर्ड ऑफ एथिक्स नहीं रखोगे तो क्वालिटी मेंटेन नहीं होने वाली है, तो वहाँ पर भी एथिक्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। देन अगर हम रिसर्च एथिक्स की बात करें तो किन किन चीज़ों पे आएगा, आपका एक्यूरेसी पे आएगा, एक्यूरेट है कि नहीं, क्रेडिबल है कि नहीं, यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी है कि नहीं, आप यहाँ पे कहीं ना कहीं ऑनेस्ट हो कि नहीं, आपने प्रोटेक्ट किया है कि नहीं, ऑथेंटिक है कि नहीं, ओरिजिनल है कि नहीं, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो let's try to look at all these things one by one. अगर हम बात करें एक्यूरेसी की तो भाई आपका डेटा कितना एक्यूरेट है, भाई कितनी एक्यूरेटली आपने इन्फॉर्मेशन लाया है, कितना एक्यूरेटली आपने काम किया है, तो उसके लिए आपको केयरलेस नहीं होना पड़ेगा, हर जगह आपको केयरफुली काम करना पड़ेगा, क्रिटिकली काम करना पड़ेगा, केयरलेस वाला attitude you have to avoid. Then आपको हर चीज़ का रिकॉर्ड रखना पड़ेगा तभी एक्यूरेसी आएगी, कि अगर आपके पास रिकॉर्ड ही नहीं है तो कैसे आएगा। तो एक्यूरेसी का मतलब होता है केयरफुलनेस, तो उसके लिए आपको हर चीज़ का रिकॉर्ड, नंबर्स, करस्पॉन्डेंस, हर जगह का हर चीज़ का एक कंप्लीट फुल प्रूफ रिकॉर्ड होगा तभी एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन आएगी। देन क्रेडिबिलिटी, क्रेडिबिलिटी कैसे मिलेगी भाई, क्रेडिबिलिटी के लिए आपको साइटेशंस बराबर रखने पड़ेंगे, हर चीज़ को एक्नॉलेज रखना पड़ेगा, करना पड़ेगा। जैसे फॉर एग्जांपल अभी ये पीपीटी मैं यूज़ कर रहा हूँ, मैं चाहता तो वो पेज हटा देता है, दो तीन पेज हटा देता, किसी को क्या ही पता चलता, but something if we are giving somebody a proper acknowledgement then only that means कि हाँ ये क्रेडिबल है, कहीं ना कहीं किसी चीज़, कोई चीज़ मुझे अच्छी लगी तो क्यों फालतू में मेहनत करना, डबल मेहनत करना, किसी चीज़ को हम यूज़ कर सकते हैं। तो आप हर चीज़ को प्रॉपर साइट कर रहे हो क्या, चीज़ों को एक्नॉलेज कर रहे हो क्या, that is more important. Confidentiality, भाई किसी से कोई डेटा चुराया आपने, आप रिसर्च के लिए बोल रहे हो, पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, बट वो रिसर्च आपने डेटा आपने लीक कर दिया, तो लोग कैसे क्या काम करेंगे। तो कॉन्फिडेंशियलिटी भी तो उतना ही इंपॉर्टेंट है। तो आपको कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करना है, आप क्या क्या कम्युनिकेशन हुई है, क्या क्या चीज़ें हुई हैं, वो रिकॉर्ड्स को आपके पर्सनल रिकॉर्ड्स हैं, until and unless they are questioned और सच में ज़रूरी है, आपको वो चीज़ें किसी को दिखाने की ज़रूरत नहीं है, वो आपके रिकॉर्ड्स हैं, राइट। तो कॉन्फिडेंशियलिटी उतनी ही इंपॉर्टेंट है। देन प्रोटेक्टिंग, भाई किसको प्रोटेक्ट करना है, आप अपने काम को प्रोटेक्ट कर रहे हो, आप अपने कहीं ना कहीं ह्यूमन डिग्निटी को रिस्पेक्ट, लोगों की प्राइवेसी को प्रोटेक्ट कर रहे हो। Until unless you are doing that, आप कहीं ना कहीं ह्यूमन डिग्निटी को डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो। तो उन चीज़ों को मेंटेन करते हुए आपको हर जगह कहीं ना कहीं लोगों को हार्म्स हर नहीं करना है, कोई रिस्क नहीं देना है, आपके बेनिफिट्स मैक्सिमम होने चाहिए। तो वो प्रोटेक्शन, लाइक ओवरऑल प्रोटेक्टिंग का जो आपका प्रोटेक्शनिज्म है वो कहीं ना कहीं आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, right. Then transparency, what do we mean by transparency? Until and unless we are transparent about things कि भाई क्या डेटा, क्या रिजल्ट, क्या टूल्स, भाई मैं बोल रहा हूँ मेरा आउटकम ऐसे आया, बट कैसे आया, कहाँ से डेटा आया, कैसे मैंने डेटा कलेक्ट किया, कितने लोगों का डेटा, क्या एनालिसिस किया, क्या टूल्स यूज़ किए, क्या रिसोर्सेज किए, कितने लोगों ने कितना टाइम, जब तक मैं वो चीज़ें कम्युनिकेट नहीं करूँगा तो ट्रांसपेरेंसी आएगी कैसे? तो ओपननेस लाना पड़ेगा, right. So be open to criticism and new ideas. भाई आप जब ये चीज़ें आप शेयर करोगे तो लोग क्रिटिसाइज करेंगे कि अरे ऐसा ही क्यों किया, यही इतने लोगों पे ही क्यों एनालिसिस किया, यही टूल यही टेक्निक क्यों यूज़ किया, यही सॉफ्टवेयर क्यों यूज़ किया, तो क्रिटिसिज्म आएगा। तो you have to accept that, you have to be open for that, right. That is what we mean by transparency और ओपननेस। ऑनेस्टी, अब आप आपको समझना है कि आपकी रिसर्च है, आपका काम है, आपकी मेहनत है, तो आप खुद से ऑनेस्ट हो गया तो आपको कहीं ना कहीं वो ऑनेस्टी वाला पॉलिसी, ऑनेस्टी वाला डिग्निटी लेकर के आना पड़ेगा। So honestly data report, result, methods, procedures, हर चीज़ को लेकर के are you honest, do not fabricate anything, do not falsify anything, do not misrepresent anything. तो वो खुद ना खुद कहीं ना कहीं करना पड़ेगा, किसी को डिसीव नहीं करना है, किसी का भाई गलत इन्फॉर्मेशन गलत तरीके से नहीं लेना है कि भाई इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रहा था तो हमने कुछ डेटाबेस हैक कर लिया और वहाँ से डेटा निकाला और उस पर हमने एक रिसर्च पेपर पब्लिश कर दिया। नहीं, वैसे नहीं होता है। आपको एक्चुअली ऑनेस्टी मेंटेन करना है, डिग्निटी मेंटेन करना है। ऑथेंटिसिटी, भाई कहाँ से लिया है, कैसे लिया है, अगर वो सच है कि नहीं, तो data should be authentic, information should be authentic and proper reference should be always there. That is what we mean by truth. What about originality? क्या आप जो काम कर रहे हो वो ओरिजिनल है या किसी और का चुराया हुआ है, कहीं से आपने उठाया हुआ है? तो idea should be fresh, innovative and no it should be a novel work. तो ओरिजिनलिटी को मेंटेन करना भी बहुत ज़रूरी है कि आप डुप्लीकेशन ऑफ वर्क तो नहीं कर रहे हो बार बार, तो that is also something very much important. Plagiarism, भाई प्लैगरिज्म क्या होता है? प्लैगरिज्म मतलब किसी और के काम को कॉपी करना। तो plagiarism is the act of passing off somebody else's ideas, thoughts, pictures, theories or words or stories as your और अभी जैसे फॉर एग्जांपल ये पीपीटी को डाउनलोड करके मैं इसमें अपना नाम लगा के इसी पीपीटी को पब्लिश कर देता, तो दैट इज प्लैगरिज्म कंप्लीटली भाई।
बट यहाँ पे what I am sharing to you is not PPT, this is my particular, I am adding something to this PPT. तो पीपीटी का contribution, yes it is visible on the screen, but इसमें मेरा भी तो कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन है, तो I am adding, making some addition to it. अब अगर मैं वो नहीं कर रहा हूँ तो भाई वो कंप्लीट प्लेगरिज्म में आ जाएगा। बट पीपीटी लेना क्या प्लेगरिज्म में नहीं है? येस प्लेगरिज्म में है, बट वो प्लेगरिज्म को आप क्रेडिट दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो, आप उसमें कुछ एडिशन कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, आप उसको अभी जैसे फॉर एग्जांपल ये लेट्स से ये पर्टिकुलर क्लास आप देख रहे हो, जैसे लेट्स से एक लाख लोगों ने ये वीडियो देखा, तो एक लाख लोगों ने ये वीडियो देखा तो कहीं ना कहीं इस वीडियो की वैल्यू बढ़ेगी और इस वीडियो के साथ साथ इस पीपीटी की वैल्यू भी बढ़ रही है। तो कहीं ना कहीं somewhere I am trying to enhance the value, ना कि उसको डिसीव करना, ना कि उसको छुपाना, ना कि उसका क्रेडिट खुद पे लेना। तो वो क्रेडिट कहीं ना कहीं क्रिएटर को भी जाने वाला है। तो that is that is the difference between plagiarism. तो भाई जो चीज़ को आप रेफर कर रहे हो, जिस चीज़ को आप यूज़ कर रहे हो, उसको आप ड्यू क्रेडिट दो, आप उसको एक्नॉलेज करो एंड उसमें आप एडिशन कर किया, एज इट इज़ आपने ले लिया, क्रेडिट दे दिया, उसका मतलब ये नहीं है कि चीज़ें वैसी हैं, उसमें आपका कॉन्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, आपका एडिशन ऑफ नॉलेज, आपका कुछ ना कुछ उसमें एडिंग होना चाहिए। That is what we mean by research, right? तो this is plagiarism and this is this is what the end of this particular class of research aptitude is. So thank you so much guys, you have been really wonderful. आपने इतना लंबा देखा एंड थोड़ा ज़्यादा लेंदी हो गया। Thank you so much. अगर आपको अच्छा लगा है तो give this video a like, give this video a thumbs up and subscribe for more such content. 50 days JRF हमें क्रैक करना है। Thank you so much.